हेलो बच्चों, स्वागत है आपका पीडब्ल्यू की इस अमेजिंग ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म में। और आज की इस अमेजिंग सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले एचएससी बोर्ड के इंपॉर्टेंट वन मार्क के सारे क्वेश्चन जो आपको स्टेट बोर्ड के एग्जाम में ऑब्वियसली हेल्प देंगे। तो will try to be cover as many one mark question as possible और बहुत बढ़िया एक्यूरेसी के साथ विद कंसेप्ट। देखो एग्जाम में अगर तुम हर चीज को एज इट इज याद रखने की कोशिश करते हो तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है, इसका छोटा सा एग्जाम्पल लेके आज की क्लास को करते हैं शुरू। एक एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है ना। वैसे कि आपको सारी चीजें दिख रही है, वन मार्कर क्वेश्चन है, वन मार्कर क्वेश्चन आज हम लोग डिस्कस करने वाले। सो बिफोर वी स्टार्ट आज का सेशन, एक छोटी सी बात आपको बताते हैं, ठीक है। तो केस वन आप लोगों ने यहाँ पे गेस करना है, तो आपको कौन सी कैटेगरी, अ, बढ़िया लगती है, केस वन और यहाँ पे केस टू, ठीक है। तो केस वन में, केस वन में आपको दे देते बेटा मूवी स्क्रिप्ट। मूवी स्क्रिप्ट ये मैं बोल देता हूं बेटा, लेट से 500 बहुत ज्यादा हो जाएगा, 150 पेजेस। कितना बेटा, 150 पेजेस। और यहां पे एक छोटा सा स्क्रिप्ट दे देते हैं, जैसे कि आप, अ, बोल लो, अ, क्या बोल सकते हैं, यहाँ पे कोई तो भी मूवी स्क्रिप्ट तो नहीं बोलेंगे, यहाँ पे कुछ कंसेप्ट लिख देते हैं, एक स्क्रिप्ट इन चाइनीज लैंग्वेज, जो कि शायद आई, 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 आई अज्यूम कि आपको ये समझ में नहीं आता, मैक्सिमम बच्चों को समझ में नहीं आता रहेगा, मेरे को भी समझ में नहीं आता। Script in a Chinese language, ये मैं लिख देता हूं बेटा 5 पेजेस। क्या लिख देता हूं बेटा, 5 पेजेस। जस्ट अज्यूम आपके पास गूगल ट्रांसलेटर नहीं है, कुछ भी नहीं है, आपको खुद से वो चाइनीज जो स्क्रिप्ट थी उसको एज इट इज याद करना है। लेट्स से चाइनीज जो है वो इंग्लिश में लिखा, आपको पढ़ के याद कर लेना है, चाउ म्याओ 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 कुछ तो भी याद कर लेना है। तो मैं अगर आपको बोलूं बेटा कि which one is easier for you, आप बोलोगे सर ये मूवी स्क्रिप्ट यहां पे मैं लिख देता हूं बेटा हिंदी में, दिस इज इन व्हाट बेटा, इन हिंदी। तो मेरे को बता दो आप कौन सा प्रेफर करोगे। मेरा जहां तक मानना है 99.9% जो बच्चे हैं ये, ये सिर्फ वही बच्चे प्रेफर करेंगे जिनको चाइनीज समझ में आ जाती है, तो स्टूडेंट विल प्रेफर दिस। तो बोलने का मतलब यही है कि भाई चीजों को समझो, वो कंटेंट ज्यादा ही क्यों ना हो, रटो मत, वो कम क्यों ना हो। बात समझ में आ रही है? क्योंकि रटने में क्या हो जाएगा, अगर आप डेफिनेशन को आज यहाँ पे वन मार्कर में मैक्सिमम डेफिनेशन पूछे जाएंगे तो, अ, ध्यान में रखने में प्रॉब्लम क्या हो जाएगा, आप अभी तो ध्यान में रख लोगे, बट जब एग्जाम में लिखने बैठोगे पूरा ब्लैकआउट, कुछ भी ध्यान में नहीं रहेगा। तो अगर आप उस कंसेप्ट को, डेफिनेशन को समझो तो भाई अपनी लैंग्वेज में उसको थोड़ा तोड़ मोड़ के क्यों ना रिप्रेजेंट कर दो, rather than not getting mark, at least half mark अगर मिल जाए वन मार्क के बदले तो भी इट इज गुड इनफ। बात को समझो, कुछ ना होने से कुछ होना बेहतर है। एग्जाम्पल सब लोग होपफुली समझ में आ गया होगा। बोलने के पीछे का मतलब यही था, don't try to remember exact definition, try to remember exact concept. ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं अपने इस अमेजिंग सेशन को। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, क्या है? The following types of solids contain molecules as a constituent particle. Molecule as a constituent particle. देखो भाई, जब टाइप्स ऑफ सॉलिड हम लोग बात करते हैं तो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल की जरूर बात करते हैं। मेटल में मैं चलो अभी इसको इरेज कर दे, अपना केस तो आप लोगों को बढ़िया से समझ में आ गया होगा। छी छी, अपना केस तो बढ़िया से आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे, यहाँ पे शुरू कर देते आज का खेला। हाँ, तो मोलिकुलर सॉलिड में कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल क्या होते हैं बेटा? ये होते हैं मॉलिक्यूल्स। क्या होते हैं बेटा? कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल होते हैं मॉलिक्यूल्स। यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल होते हैं बेटा एलिमेंट्स या मेटालिक एटम्स। क्या बोल देंगे बेटा? मेटालिक एटम्स। यहाँ पे क्या बन जाएंगे आयनिक सॉलिड में? Ions will be constituent particle. Covalent network solid में भी रह जाएंगे बेटा एटम्स। ठीक है, होपफुली चीजें क्लियर है। और अपना सवाल तो एकदम क्रिस्टल क्लियर है, क्या रह जाएगा बेटा? Molecule will be the constituent particle in a molecular solid. अरे बहुत जबरदस्त, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। An octahedral void is surrounded by, octahedral void वो किससे सराउंड होगा ये पूछा गया। भाई ऑक्टाहेड्रल वॉइड का अभी यहाँ पे मेरे पास डायग्राम तो नहीं है, बट अगर मैं बात करूं कितने स्पीयर से ये बनेगा, तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड की जब बात करते हैं तो मैं थोड़ा सा लिखने की कोशिश करता हूं कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से इस ऑक्टाहेड्रल वॉइड को बनाने की कोशिश करते हैं बेटा। यहाँ पे मैं क्या कर लूं इसको, यहाँ पे मैं इसको कॉपी कर लूं और फिर मैं यहाँ पे क्या कर दूं भाई, मैं यहाँ पे इसको अगर पेस्ट कर पाए हम समहाउ, ठीक है ना, ना भाई ना, इसको कैसे कॉपी पेस्ट कर दिया जाए, चलो ठीक है कोई दिक्कत नहीं। अरे ये क्यों, तो इसको फिर से सिलेक्ट कर लेते हैं, कॉपी, जी पेस्ट का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है, ठीक, ठीक है चलो अपन बना ही देते हैं ना, क्या है उसमें। सेम शेप का चाहिए था मेरे को इसलिए कॉपी कर रहा था मैं, बाकी और कोई भी मतलब नहीं था मेरे को, एग्जैक्ट तीनों के तीनों सेम शेप में चाहिए थे, बाकी और कोई भी मतलब नहीं था। होपफुली तीनों का शेप जो है सेम रहेगा। ये बेटा मैंने तीन आप, अ, तीन स्फीयर अज्यूम कर लो, तीन स्फीयर है, ये सर्कल नहीं है, तीन स्फीयर है। अभी मैं क्या कर दूं, बात को थोड़ा सा गौर करो, मैं क्या कर दूं बेटा, इसके ऊपर, इसके ऊपर मैं क्या कर दूं, और तीन स्फीयर बना दूं, बात को समझो, और ये बन जाएगा हमारा ऑक्टाहेड्रल वॉइड। ये बन जाएगा बेटा हमारा ऑक्टाहेड्रल वॉइड। बात क्लियर है। और आई वुड सजेस्ट कि भाई सब लोग क्या कर लो, everybody must go and look at the octahedral void का डायग्राम। बात समझ में आ रही है? ये आपका क्या बन जाएगा बेटा ऑक्टाहेड्रल वॉइड, जो सिक्स स्फीयर्स जो है बेटा वो सराउंड, ऑक्टा को देख के आठ गलती से नहीं कर देना है, बात को समझना है। Six spheres will surround what बेटा दिस पर्टिकुलर, अ, आप क्या बोल सकते हो, अ, वॉइड। ठीक है, बढ़ते बेटा अगले सवाल की तरफ। ठीक है, बढ़ते अगले सवाल की तरफ। बहुत ही पिद्दी सा आसान सा सवाल हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। ठीक है, सवाल क्या है, which of the following is an amorphous solid. Amorphous solid इनमें से कौन सा वाला है, यह पहचानना है हमको। और एमॉर्फस सॉलिड की हमको एक बढ़िया से प्रॉपर्टी पता है, क्या बेटा, एक तो हम लोग मेल्टिंग पॉइंट के बेसिस पे डिसाइड कर लेते हैं। मेल्टिंग पॉइंट के बेसिस पे क्या बेटा, रेंज ऑफ मेल्टिंग पॉइंट बोलते हैं। क्या बेटा, रेंज ऑफ मेल्टिंग पॉइंट बोल देंगे। इसका मतलब क्या होता है, what do you mean by range of melting point? माने यहाँ पे क्रिस्टलाइन सॉलिड अगर रहता तो इसका फिक्स्ड शार्प मेल्टिंग पॉइंट रहता, माने मेल्टिंग पॉइंट एक, एक पॉइंट पे सॉलिड से लिक्विड बनने का जो प्रोसेस होता है with in one two two degree वो पूरा सॉलिड से वो लिक्विड बन जाता है। But range of melting point माने लेट से हंड्रेड पे मेल्ट होना स्टार्ट हुआ, हंड्रेड एंड टेन आ गया, हंड्रेड एंड ट्वेंटी आ गया, मेल्ट होते ही जा रहा है, हंड्रेड परसेंट मेल्ट नहीं हुआ। बट शार्प का मतलब एक माने हंड्रेड पे स्टार्ट हुआ, हंड्रेड एंड वन, हंड्रेड एंड टू पे पूरा मेल्ट हो गया, उसको शार्प मेल्टिंग पॉइंट बोलता है। तो हमारा कॉपर सल्फेट आयनिक सॉलिड है, generally ionic solid, metallic solid, crystalline, ये क्रिस्टलाइन और क्रिस्टलाइन आप बोल दो, इनका मेल्टिंग पॉइंट शार्प रहता है। यहाँ पे हमारा टार जो है ना बेटा, ये आ जाएगा बेटा एमॉर्फस की कैटेगरी में। कौन सी कैटेगरी में आ जाएगा? एमॉर्फस, जिसका शार्प मेल्टिंग पॉइंट नहीं रहेगा। तो आपका सही जवाब बन जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी। बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ। A paired cation anion vacancy is called as, भाई डिफेक्ट्स का सवाल है, किसका बेटा? डिफेक्ट्स का सवाल है, तो बढ़िया से देख लो आपको डिफेक्ट्स किस तरीके से पहचानने हैं यहाँ पे, ठीक है ना। तो, अ, आप लोगों ने कौन कौन से डिफेक्ट्स के टाइप पढ़े? शॉटकी, फ्रैंकेल, अलग अलग टाइप के आप लोगों ने डिफेक्ट्स पढ़े। तो कटायन अनायन वैकेंसी, इसको मैं क्या आयन पेयर बोल दूं? क्या बेटा आयन पेयर, और ion pair is the best example of what बेटा? शॉटकी डिफेक्ट। क्या बेटा? शॉटकी डिफेक्ट का ये बेस्ट एग्जांपल होता है, मिसिंग ऑफ आयन पेयर आप बोल सकते हो।
बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ। The, the unit cell of a simple cubic system has atoms at the eight corner, hence number of atoms in a unit cell. अभी यहाँ पे क्वेश्चन को देख के आपको ऐसा लग रहा होगा सर यहाँ पे आठ कॉर्नर पे तो आठ एटम होंगे। ना भाई ना ना, ऐसा नहीं है, यहाँ पे एटम होगा एक ही। सर सॉल्व करके बताइए, सॉल्व करके ही बताएंगे, तो लिख लेते हैं, ठीक है ना। आ, number of atoms, atoms per unit cell in कौन सा सिस्टम, सिंपल क्यूबिक सिस्टम। कौन सा सिस्टम बेटा, सिंपल क्यूबिक सिस्टम। बहुत ही दमदार क्वेश्चन है और कंसेप्चुअल है बढ़िया से। इसको अगर आप एग्जाम माने चलो अभी तो ये एमसीक्यू है, माने अभी आप सीधा सीधा मार्क कर सकते हो, बट बात को समझो भाई, एमसीक्यू अगर नहीं रहता, आप इस क्वेश्चन को अगर आप, अ, वन मार्क में अगर आप इक्वेशन लिख देते ना तो एक बहुत ज्यादा इंपैक्ट आता। So number of corner into contribution of each corner. तो टोटल कॉर्नर होते हैं बेटा आठ, हर एक कॉर्नर का कंट्रीब्यूशन होता है बेटा वन एट। तो अगर मैं इसको सॉल्व कर दूं तो एट से एट कैंसिल आउट हो जाएगा, मेरे को मिल जाएगा जवाब बेटा वन। क्या मिल जाएगा, वन, जो कि आपका सही जवाब हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर सी। बात को समझो सर कैसे। अभी आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कुछ इस तरीके से इमेजिन करना पड़ेगा। अगर आपका इमेजिनेशन बढ़िया है तो क्वेश्चन बहुत जबरदस्त तरीके से सॉल्व हो सकता है। सुनो, मेरा रूम जो है उसको मैं एक यूनिट सेल मान लेता हूं। यूनिट सेल का क्वेश्चन है, रूम को मैं यूनिट सेल मान लेता हूं। बात को समझो, जब मैं यूनिट सेल को लिख देता हूं, जब ये आप यूनिट सेल लिख देते हो और आपका इमेजिनेशन अगर बढ़िया है तो भाई मजा आ जाएगा बेटा इस क्वेश्चन को बनाते टाइम, ठीक है ना, बहुत ज्यादा मजा आ जाएगा आपको इस क्वेश्चन को बनाते टाइम, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से लिख लेता हूँ। ये मैंने यूनिट सेल बना दिया बच्चों, क्या यूनिट सेल बना दिया। एक कॉर्नर जो है ना बेटा, सभी कॉर्नर्स को मैं चलो हाईलाइट कर देता हूँ। सभी कॉर्नर्स को मैं क्या कर देता हूँ बेटा, हाईलाइट। सॉरी, टोटल आठ कॉर्नर्स है हमारे पास। हाँ जी सर, आठ कॉर्नर्स है। अभी इन आठ कॉर्नर पे एटम प्रेजेंट है, बट ये आठ कॉर्नर जो है ना बेटा, आठ कॉर्नर, हर एक कॉर्नर जो है बेटा, every corner is common for, every corner is common for what, eight other corners.
तो ये जो मैंने एक्सिस लिख दिया है, आठ रूम बन जाएंगे। आठ रूम कैसे? अगर मैं थ्री डायमेंशनली, थ्री डायमेंशनली इस रूम को कंस्ट्रक्ट करने की कोशिश करूं तो मेरे को कुछ इस तरीके से मिल जाएगा। जैसे था बेटा ये वाला कॉर्नर, ये जो क्रॉस जहां पे हो रहा है ना बेटा, यहाँ पे ये पॉइंट मैंने बना दिया। अभी आप लोग ही मेरे को जवाब बताना, जो मैं बताने जा रहा हूं अभी, आप डरना नहीं, मैं थोड़ा पास में आ गया हूं। बेटा क्या करना है, ये कॉर्नर जो था जहां पे मैंने पकड़ा है, जहां पे मैंने पकड़ा है, दिस कॉर्नर, इस कॉर्नर पे एक स्फेरिकल बॉल है, ठीक है ना, और ये कॉर्नर एग्जैक्ट बॉल के बीचों बीच है, सेंटर में। तो टोटल कितने कॉर्नर्स को ये बॉल कॉमन रहेगा या इस बॉल का हर एक कॉर्नर के लिए कंट्रीब्यूशन कितना रहेगा। तो मैं अगर आपको बता दूं थ्री डी इसको अगर आप ग्राफिक डिजाइनिंग थोड़ा जानते हो, इसको नीचे एक्सटेंड करेंगे ऊपर एक्सटेंड करेंगे, तो और एक पेन ले लूंगा मैं, जो मेरा पेन ये वाला थोड़ा सा महंगा हो जाएगा, गिर गया तो बहुत नुकसान हो जाएगा। तो ये वाला जो पेन है बेटा ये मैंने ले लिया और इसको थ्री डी कंस्ट्रक्ट करने की कोशिश कर देते हैं। ये मैंने कर दिया बेटा थ्री डी कंस्ट्रक्ट, देख रहे हो। तो ये कॉर्नर जो है ये थ्री डी मैंने कंस्ट्रक्ट कर दिया। ऊपर की साइड में अगर देखते हो बेटा, ऊपर की साइड में चार रूम बन जाएंगे। मैं थोड़ा सा टिल्ट कर देता हूँ, थोड़ा सा टिल्ट कर देता हूँ। ऊपर की साइड में चार रूम बन जाएंगे, नीचे की साइड में चार रूम बन जाएंगे, या ऊपर की साइड में चार यूनिट सेल। देखो इस साइड में आप, आप इन, कोई भी इन तीनों को आगे एक्सटेंड करके एक यूनिट सेल, इस साइड में एक यूनिट सेल, टोटल आठ क्वाड्रेंट आपको दिख जाएंगे और आठ के आठ यूनिट सेल। वैसे ही आप रूम के लिए इमेजिन कर लो मेरे प्यारे बच्चों, और रूम को जब आप इमेजिन कर लोगे, रूम का एक कॉर्नर आप सेम रूम को थ्री डी सभी डायरेक्शन में एक्सपांड कर दो तो आपके रूम का एक कॉर्नर आठ रूम्स के लिए कॉमन रह जाएगा। ऊपर वाला कॉर्नर अज्यूम कर लो तो ऊपर वाले कॉर्नर के लिए नीचे की साइड में चार रूम, ऊपर की साइड में चार रूम, तो टोटल आठ रूम के लिए कॉर्नर कॉमन हो जाएगा। इसीलिए आपके सवाल का जो जवाब निकल के आ रहा है बेटा वो नंबर ऑफ कॉर्नर्स तो आठ है, बट हर एक कॉर्नर का कंट्रीब्यूशन कितना है बेटा, वन एट। तो इसी तरीके से इसको सॉल्व करा जाता है, ठीक है। बढ़ते बेटा अगले सवाल की तरफ। In a crystal lattice formed by primitive unit cell, primitive unit cell, the space occupied by particle. तो आप यहां पे क्या कर लेना बेटा, तीनों टाइप के यूनिट सेल जो है उनका स्पेस ऑक्यूपाइड बाय, uh, व्हाट बेटा पार्टिकल लिख लेना। जैसे कि मैं आपको बात कर लूं बेटा सिंपल क्यूबिक सेल की, मैं बात कर लूं बीसीसी की, मैं बात कर लूं एफसीसी की। अगर आप इन तीनों को बढ़िया से समझ लेते हो या इसको बढ़िया से सॉल्व कर देते हो तो मजा आ जाएगा बेटा। और मैं ये बात क्यों बोल रहा हूं, इसको आप किस तरीके से ध्यान में रखना, मैं छोटा सा चार्ट बना देता हूं ताकि आपको मजा आ जाएगा इसको सॉल्व करने में। ठीक है, देख लो भाई ये चार्ट बना दिया है और इस चार्ट में आप लोग क्या कर दोगे, इसको कुछ इस तरीके से सॉल्व कर दोगे। यहाँ पे स्पेस ऑक्यूपाइड लिख देते हैं, यानी एम्प्टी स्पेस लिख देते हैं। क्या कर देंगे बेटा, space occupied and empty space यहाँ पे छाप देंगे। ऊपर और एक लाइन खींच देते चाहे तो, ऊपर और एक लाइन खिंचवा देते हैं तो बढ़िया हो जाएगा। तो आपका ये लाइन जो है ये ऊपर की तरफ खींची, ये क्या हो गया, तो इस लाइन को थोड़ा सा ऊपर खींच देते हैं, इस लाइन को भी थोड़ा सा ऊपर लेके जाते हैं। ठीक है, अभी क्या कर देते हैं बेटा, यहाँ पे स्पेस ऑक्यूपाइड लिख देते हैं, स्पेस ऑक्यूपाइड एंड यहाँ पे एम्प्टी स्पेस। तो यहाँ पे आपके कितने क्वेश्चन डिजाइन हो जाएंगे, तीन और तीन छह। इसके मल्टीपल में भी क्वेश्चन डिजाइन हो सकते हैं, मिनिमम छह क्वेश्चन यहाँ पे डिजाइन हो सकते हैं एक ही स्लाइड से। एम्प्टी स्पेस। तो आप यहाँ पे सिंपल क्यूबिक के लिए 52.4 यहाँ पे ये वैल्यू ध्यान में ही रख लेना। कितना बेटा, 52.4%। तो एम्प्टी कितना हो जाएगा बेटा, 100 माइनस 52.4। यहाँ पे बीसीसी के लिए कितना रह जाता है बेटा, ये 68%। एम्प्टी कितना बन जाएगा बेटा, 100 माइनस 68। एफसीसी के लिए रह जाता बेटा 74%। कितना बेटा, 74। तो आप यहाँ पे 100 माइनस 74 कर लीजिए। यहाँ से आपके मिनिमम छह क्वेश्चन तो डिजाइन हो गए, बट आप इसके मल्टीपल्स में भी सवाल आप यहाँ पे डिजाइन कर सकते हो। होपफुली क्वेश्चन क्लियर है और आपका <coughs> जो जवाब है वो ऑलरेडी आपको पता चल गया है। एससीसी के लिए कितना, यहाँ पे प्रिमिटिव माने, प्रिमिटिव माने SCC simple unit cell, simple cubic unit cell जिसको आप बोल सकते हो, जिसका सही जवाब बन जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर बी। अगर आप 68 बोलते तो बीसीसी बन जाता, 74 अगर बोलते तो यहाँ पे जो ऑप्शन नहीं है वो एफसीसी के लिए बन जाता। सवाल क्लियर रहेगा। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। The coordination number of sphere in HCP, coordination number पूछ लिया बेटा, और ये इतना जबरदस्त क्वेश्चन है, इसके लिए आपको थ्री डी डायग्राम पता होना जरूरी ही है। तो coordination number of spheres in a HCP lattice in a three dimension. तो एचसीपी लैटिस का अगर हमको कोऑर्डिनेशन नंबर देखना है तो ये कोऑर्डिनेशन नंबर अभी तो मैं फिलहाल के लिए आपको बता देता हूँ, it is coordination number is what बेटा, आपका यहाँ पे बन जाएगा 12। बट यहाँ पे आपको ये डायग्राम भी बढ़िया से बना के फिर क्रॉस चेक करना है। क्या करना है बेटा, डायग्राम भी बढ़िया से बना के आप इसको सॉल्व कर देना है। अरे ये अगला सवाल बढ़ गया। तो डायग्राम किस तरीके से बनाएगा, तो यहाँ पे मैं एचसीपी का पूरा तो डायग्राम तो नहीं बनाऊंगा, बट आप यहाँ पे इस कोऑर्डिनेशन नंबर को ध्यान में रख सकते हो। आप चाहे तो यहाँ पे, यहाँ पे एक कोऑर्डिनेशन नंबर का भी एक चार्ट ऐड कर सकते हो जो आपका एडिशनल इंफॉर्मेशन बन जाएगा। ठीक है ना बेटा, जो आपका एडिशनल इंफॉर्मेशन बन जाएगा अगर आप कोऑर्डिनेशन नंबर लिख के रखते हो तो।
ठीक है, बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ। A compound is made up of two element X, X and Y, okay, and crystallizes in a BCC, BCC unit cell. X are present at the corner. तो चलो सॉल्व ही कर देते हैं। क्या बेटा, एट कॉर्नर क्या है बेटा, X है। दूसरा, आ, दूसरा क्या है बेटा, Y present at the centre of the cube, at centre कौन है बेटा, Y। तो इन दोनों को कर लेते सॉल्व और अपने क्वेश्चन को भी कर लेते सॉल्व। एट कॉर्नर, तो टोटल कॉर्नर कितने बेटा, आठ कॉर्नर है, हर एक कॉर्नर का कंट्रीब्यूशन कितना होता है, वन एट। ये हम लोगों ने ऑलरेडी सॉल्व करके रखा है। आपका सही जवाब क्या आ जाएगा बेटा, एक। एट द सेंटर, बॉडी के सेंटर के, रूम के एग्जैक्ट बीचों बीच, माने आठ कॉर्नर के एग्जैक्ट इक्वल डिस्टेंस पे बीचों बीच। अभी मैं जिस रूम में खड़ा हूं इस रूम के सभी कॉर्नर, नीचे के ऊपर के सभी कॉर्नर का एग्जैक्ट बीच का पॉइंट जो आपके कैमरा के एग्जैक्ट सामने आ रहा है। तो यहाँ पे एक एटम है, तो इसका कंट्रीब्यूशन कितना रह जाएगा बेटा, नंबर ऑफ बॉडी सेंटर एक और हर एक का कंट्रीब्यूशन रहता एक, तो इसका सही जवाब निकल के आएगा बेटा एक। तो आपका सही जवाब क्या हो जाना चाहिए, एक्स वन और वाई भी कितना बेटा वन। तो सही जवाब हो जाना चाहिए बेटा इन दोनों को मिला के एक्स वाई। क्या सही जवाब बन जाना चाहिए बेटा, एक्स एंड वाई। तो सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन नंबर बी। होपफुली चीजें क्लियर है। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। Sodium crystallizes, sodium crystallizes in a BCC structure, body center cubic structure बना रहा है। If the edge length of unit cell 4.3 edge length दे के रखा है, the radius of the, uh, what बेटा सोडियम। भाई रेडियस एंड एज लेंथ का सवाल पूछा गया, बट यहाँ पे आपका यूनिट सेल क्या है बेटा, बीसीसी। मैं आपको बता दूं, आप यहाँ पे सारे यूनिट सेल का अगर रिलेशनशिप अगर लिख के रखते हो तो it will be very helpful to solve the question. FCC, BCC and SCC तीनों का रेडियस और एज लेंथ का रिलेशनशिप अगर पता है तो क्वेश्चन बहुत बढ़िया से सॉल्व हो सकता है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे, अ, एक ही क्वेश्चन में तीनों के तीनों रिलेशनशिप में आपको बता देता ताकि आगे अगर कोई भी इस टाइप का सवाल आता है उसको आप बढ़िया से देखो। नंबर ऑफ क्वेश्चन चाहे कम हो बट कंसेप्ट इतना जबरदस्त हो जाए ना, उससे और दस भी क्वेश्चन डिजाइन कर दिए तो हमारा जवाब तो एकदम एक्यूरेट आ जाना चाहिए। सही है। तो जैसे कि, अ, बात करें तीनों के तीनों यूनिट सेल की, क्योंकि इसके बाहर तो कोई सवाल जाना नहीं है, तो अगेन यहाँ पे एक चार्ट बना लेते हैं बेटा बीसीसी, या पहला जो चार्ट बनाया था उसी में आप अपडेट कर सकते हो। जो ये चार्ट बनाया था यहाँ पे, यहाँ पे मैं क्या बोल दूं बेटा, रिलेशनशिप ऐड कर देते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम और, और एक कोई तो भी चीज ऐड करने जाने वाले थे, तो यहाँ पे आप radius and edge length relationship, आप यहीं पे अपडेट कर दो, यहाँ पे जगह कम होने की वजह से मैं जो क्वेश्चन का स्लाइड है वहीं पे लिख देता हूँ, बट आप सेम स्लाइड में अगर आप अपडेट कर देते हो तो ज्यादा मजा आ जाएगा। तो बीसीसी, अरे शुरू में क्या कर देंगे बेटा, हमारा एससीसी के लिए, बीसीसी के लिए एंड एफसीसी के लिए। तो भाई जितनी भी प्रॉपर्टीज की बात करें ना, अगर आप साइमल्टेनियसली अगर इन प्रॉपर्टीज को समराइज कर रहे हो तो ज्यादा मजा, माने सारे प्रॉपर्टीज एक ही केस में, माने नंबर ऑफ यूनिट सेल कितने, या आप कोऑर्डिनेशन नंबर, हाँ कोऑर्डिनेशन नंबर की बात आ गई, तो इन सारी चीजों को अगर आप बढ़िया से हाईलाइट करते जाते हो तो ज्यादा मजा आ जाएगा, ठीक है ना। बात क्लियर है बेटा, जो बता रहे उस बात पे फोकस कर रहे हो, ठीक है। तो ये थोड़ा सा हो गया टेढ़ा, इसको भी क्या कर देते हैं भाई, इसको भी थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं, ठीक है। ये भी थोड़ा सा टेढ़ा हो गया था, इसको ठीक कर देते हैं। तो यहाँ पे रिलेशनशिप लिख लेते हैं बेटा एज लेंथ और, अ, रेडियस का। तो, अ, लिख लेते हैं बेटा radius will be equal to in all the case, जैसा कि आप समझते हो, ठीक है ना। यहाँ पे ए बन जाएगा बेटा ए बाई टू, इधर बन जाएगा ए बाई टू, यहाँ पे बन जाएगा root three A by four, ठीक है। यहाँ पे बन जाता है बेटा A by two root two. तो कुछ इस तरीके से आप अगर रिलेशनशिप को ध्यान में रख ले तो, वैसे हम लोगों ने इनको क्लास में डिटेल में, हमारे जो बैचेस है उनको डिटेल में डिराइव भी करा है। तो अगर हमें ये रिलेशनशिप पता है तो हम लोग क्वेश्चन को बढ़िया से सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे हमारा क्वेश्चन क्या, बीसीसी, तो बीसीसी के लिए क्या हमारा बेटा ये सिंपल सा फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे, सॉल्व कर देंगे। चलो क्वेश्चन को कर देते हैं अपने तरीके से सॉल्व। तो यहाँ पे रूट थ्री ए का वैल्यू कितना बोला है बेटा, 4.3 इंटू टेन की पावर माइनस एट सेंटीमीटर यूनिट है। यहाँ पे भी यूनिट सेंटीमीटर है तो चेंज करने की कोई जरूरत है ही नहीं। डिवाइडेड बाय फोर सॉल्व कर देते, ये कितना बन जाएगा बेटा, ये फोर वन जार फोर, यहाँ पे फोर वन जार फोर पॉइंट, इस पे जीरो रख देते जीरो, तो थर्टी, दो चार सात अट्ठाईस, तो अट्ठाईस बच गए तो, तो one point zero seven four five के आसपास कुछ तो भी आ जाएगा। आप उसको सॉल्व कर दो। यहाँ पे आगे फर्दर मैं इसको सॉल्व कर देता हूँ, क्या रूट थ्री कितना निकल के आता है बेटा, वन पॉइंट सेवन थ्री के आसपास into one point zero seven five into ten की पावर माइनस एट, तो one point seven three and one point zero seven multiply कर दो, कितना आ जाएगा बेटा, 1.8 के आसपास ही आ जाएगा। देखो 1.8 के आसपास आपको एक ही जवाब मिल। अगर आपको इसको डिटेल में सॉल्व करना है तो हम लोग सॉल्व भी करवा ले सकते हैं, अपने पास यहाँ पे टूल्स भी है, जिन टूल्स की मदद से हम लोग इस क्वेश्चन को थोड़ा सा मैथमेटिकली, हमारा जवाब तो ऑलरेडी निकल के आ गया ऑप्शन नंबर ए, बट फिर भी हम लोग एक बार क्रॉस चेक करवा लेते हैं तो मजा आ भी जाएगा। तो क्या है बेटा, 1.73 इंटू 1.075 कितना निकल गया, 1.85 आ रहा है यहाँ पे, हमारा 1.86 यहाँ पे जवाब दे दिया, तो यही हमारा सही जवाब बन जाएगा। कितना बेटा, 1.86 इंटू टेन की पावर माइनस एट सेंटीमीटर, जो कि आपको ऑप्शन नंबर ई बढ़िया से समझ में आ गया होता। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। जब आप ऑलरेडी लिख के रखे कुछ सवालों के, जैसे कि वो right effect on density, effect on density of a substance in the Frenkel defect, density कुछ भी चेंज नहीं होता। इसके पीछे का रीजन मैं बता देता हूं बेटा, व्हाई इट इज हैपनिंग, क्योंकि जस्ट डिसलोकेशन या डिसलोकेशन बोल दो या change in position of ion to void ऐसा हो जाता है, अपना पोजीशन चेंज कर लेता है भाई। इसलिए इसका देखो अभी वॉल्यूम जो है बेटा, वॉल्यूम फिक्स्ड है, इसके अंदर जो एटम्स थे वो atom, number of atom fixed है। इन एटम का पोजीशन बदल जाने से मास बाय वॉल्यूम का रेशियो थोड़ी ना बदलेगा, वॉल्यूम भी उतना ही मास भी उतना ही, तो डेंसिटी भी उतना ही रहेगा। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। Name the Bravais lattice in the triclinic system. ये रहता आपका प्रिमिटिव या आप बोल लो सिंपल यूनिट सेल। देखो भाई हमारा जो, अ, 8 टाइप ऑफ क्रिस्टल सिस्टम है, कौन सा है बेटा? सी आर, तुम हो और मैं तुम्हारा। पहला टी क्या है बेटा और दूसरा टी क्या है, ठीक है ना। पहला है टेट्रागोनल, दूसरा है बेटा ट्राइक्लिनिक, इसके एग्जैक्ट ऊपर आ जाता है बेटा मोनोक्लिनिक, ये आ जाता है बेटा आपका ऑर्थोरोम्बिक, क्या आ जाता है ऑर्थोरोम्बिक, ये आ जाता है बेटा आपका हेक्सागोनल, ये आ जाता है बेटा आपका रोम्बोहेड्रल, और ये आ जाता है बेटा आपका क्यूबिक। तो कुछ इस तरीके से ये सात हमारे पास सिस्टम है। सात से हमको टोटल कितने ब्रावाइज लैटिस मिल जाते हैं, हमको मिल जाते हैं 14 ब्रावाइज लैटिस मिल जाते हैं बच्चा लोग। तो इसी तरीके से आप इस सवाल को बढ़िया से सॉल्व कर सकते हो। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। व्हाट आर डायमैग्नेटिक सब्सटेंस। भाई यहाँ पे क्वेश्चन अगर मैं थोड़ा सा चेंज कर दूं, व्हाट आर पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस, तो दोनों का जवाब आप साइमल्टेनियसली लिख दीजिए। व्हाट आर पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस, ठीक है, ठीक है, अच्छे। तो क्या जवाब मिल जाएगा आपको यहाँ पे, दोनों का जवाब लिख देते हैं। डायमैग्नेटिक माने <clears throat> सब्सटेंस कंपाउंड बोल दो कंटेनिंग जीरो अनपेड इलेक्ट्रॉन, ये था आपका सही जवाब, जीरो अनपेड इलेक्ट्रॉन। तो इसको बोलते थे बेटा डायमैग्नेटिक। और इसका सही जवाब क्या बन जाता बच्चा लोग? कंपाउंड और substance containing at least one unpaired electron, containing molecule बोल दो, कोई टेंशन नहीं, compound containing at least one unpaired electron. तो ये बात बन जाती बेटा, क्लियर है? बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ। क्या है? Given property common to both HCC, HCP and CCP crystal lattice. दोनों एचसीपी और सीसीपी क्रिस्टल लैटिस के लिए एक प्रॉपर्टी कॉमन बतानी है, एक क्या अपन दो बता देते बेटा। तो the very first point, very first point यहाँ पे आ जाएगा बेटा कोऑर्डिनेशन नंबर। क्या भाई? कोऑर्डिनेशन नंबर। दूसरा आ जाएगा बेटा आपका पैकिंग एफिशिएंसी। तो दोनों ही मानी कॉमन फैक्टर इसमें। कोऑर्डिनेशन नंबर इसमें हम लोगों ने ऑलरेडी सॉल्व कर दिया, इसमें आ जाएगा 12, पैकिंग एफिशिएंसी आ जाएगी इसमें 74%। एम्प्टी जो स्पेस है वो भी आपका आ जाएगा बेटा हंड्रेड माइनस सेवेंटी फोर। तो इस तरीके से आप कॉमन फैक्टर्स को ढूंढ सकते हो। तो दो कॉमन फैक्टर लिख दिए। अगले सवाल की तरफ, ये क्या बन गया भाई, ये हमारा जवाब यहाँ पे आ गया। Write the relationship between radius of atom and edge length of FCC unit cell. इसको हम लोगों ने ऑलरेडी सॉल्व करके रखा है। हम लोगों ने सारे के सारे एससीसीसी से लेके बीसीसी और एफसीसी सबके लिए ये रिलेशनशिप ढूंढ लिया था। अभी यहाँ पे मैं फिलहाल सिर्फ <coughs> एफसीसी के लिए लिख देता हूँ, ठीक है ना। एफसीसी के लिए हमारा radius will be equal to what बेटा, A by two root two बन जाएगा। और यहाँ पे हम लोगों ने सारे सॉल्व कर लिया ऑलरेडी पिछली स्लाइड पे, तो इसको बढ़िया तरीके से देख लेना है, ठीक है ना, तीनों के तीनों। और इस तरीके से आप लोगों ने सवालों के जवाब ढूंढने हैं, ठीक है। तो ये वन मार्कर क्वेश्चन हम लोग देख रहे थे। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। क्या बेटा, draw diagram of BCC unit cell. हम्म, ठीक है, अभी ड्रॉ करना पूछा है तो ड्रॉ तो करना बनता है बेटा, ठीक है, कर देते हैं ड्रॉ। ये बात, ये बात यहाँ पे बना देते बेटा यूनिट सेल। क्या बना देते हैं, यूनिट सेल, ठीक है। तो ठीक है, चलो यहाँ पे यूनिट सेल बना देते हैं कुछ इस तरीके से।
ठीक है, अच्छा यहाँ पे बना दिया हम लोगों ने यूनिट सेल। ये यूनिट सेल बनाते टाइम हम लोगों ने क्या कर दिया बेटा, क्या कर देते यहाँ पे एटम्स रख देते ना, आठ कॉर्नर पे आठ atom, every corner will be shared by eight other, sorry seven other, एक खुद का और बाकी सात, मैंने टोटल एट यूनिट सेल। तो कुछ इस तरीके से इन एटम्स को आप बढ़िया से लिख सकते हो। तो ये आठ कॉर्नर बन गए वो एग्जैक्ट बीचों बीच बॉडी के, ये बॉडी की एग्जैक्ट। अभी आपको इसको थ्री डायमेंशनली इमेजिन करना है, थ्री डायमेंशनली देखना है। बात सही है बेटा, होपफुली चीजें एकदम क्रिस्टल क्लियर है। बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ। The number of tetrahedral voids are formed if number of atoms in a crystal is what बेटा n by two. Number of atom कितने दे दिए बेटा n by two. अभी मैं नंबर ऑफ वॉइड्स की जब बात करूं, नंबर ऑफ वॉइड्स, तो ये वॉइड्स टोटल मेरे पास आ जाते हैं बेटा दो टाइप के। कितने टाइप के आ जाते हैं बेटा, दो टाइप के आ जाते हैं। और ये कौन कौन से होते हैं, ये होते हैं बेटा मेरे पास, पहला तो रह जाता है बेटा टेट्राहेड्रल वॉइड्स और दूसरा तो रह जाता है बेटा ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स। तो चलो बारी बारी से इनको लिखते हैं। तो पहला आ जाता है मेरे पास, और हमको टेट्राहेड्रल, देखो मैं एक क्वेश्चन के साथ दोनों चीजें साइमल्टेनियसली बता दे रहा हूं, जो भी उसके रिलेटेड सवाल पूछा जा सकता है। और दूसरा रह जाता बेटा ऑक्टाहेड्रल, इसके बाहर कोई सवाल नहीं पूछना। ऑक्टाहेड्रल वॉइड्स, ठीक ना, टेट्राहेड्रल वॉइड्स। जब मैं इस ऑक्टाहेड्रल वॉइड को कर देता हूं बेटा सॉल्व, जब मैं इस ऑक्टाहेड्रल वॉइड को कर देता हूं, टेट्राहेड्रल वॉइड, अ, रहता है बेटा आपका टू इंटू एन, एन क्या रहता है, अच्छा टू इंटू स्मॉल एन लिख देता हूं मैं यहाँ, क्योंकि यहाँ पे कैपिटल एन लिखा तो मैं टू इंटू एन लिख देता हूँ। तो एन इज इक्वल टू बेटा नंबर ऑफ एटम्स, या आप इसको एक्स लिख दो, कोई टेंशन नहीं, आप इसको क्या लिख दो, एक्स लिख दो, ताकि एन और एन में कोई कंफ्यूजन ना हो। यहाँ पे क्या रहता है बेटा एक्स, तो सेम वैल्यू। तो अगर मैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए जब सॉल्व कर देता हूं तो मेरे को क्या जवाब मिल जाता है, पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए नंबर ऑफ टेट्राहेड्रल वॉइड कितना आ जाएगा बेटा, टू इंटू एक्स का वैल्यू कितना है बेटा N by two, N by what बेटा टू, तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, नंबर ऑफ एटम क्या बन जाएगा बेटा एन, कितने बन जाएंगे बेटा N, number of tetrahedral voids will be what बेटा एन। वो फुली चीजें क्लियर है, ठीक है ना। अगर मैं बात कर लूं बेटा, अगर मैं बात कर लूं ऑक्टाहेड्रल वॉइड की, तो ये कितना बन जाता बेटा एन बाई टू, कितना बन जाता, जितने नंबर ऑफ एटम है, नंबर ऑफ एटम कितने बेटा, नंबर ऑफ एटम्स यहाँ पे मेंशन कर दिया है, दिस इज योर एक्स जो यहाँ पे क्वेश्चन में मेंशन है। तो x is nothing but what बेटा, नंबर ऑफ वॉइड्स।
ठीक है, यहाँ पे नंबर ऑफ वॉइड्स कितना, एक्स, जो कि आ जाएगा बेटा n by two, which is equal to number of atoms in case of octahedral void, uh, two, two x in case of what बेटा टेट्राहेड्रल वॉइड्स। बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ। Give the percentage of empty space in a BCC lattice. अरे भाई चार्ट ब-, अपन तो वही काम करते बेटा, एक बार क्वालिटी काम कर लो, बार बार लिखने की जरूरत नहीं। एम्प्टी स्पेस हमको सबका पता है, हम लोग हंड्रेड माइनस सिक्सटी एट बीसीसी का पूछा, आप हर एक का लिख सकते हो, जो हर एक का हम लोगों ने ऑलरेडी लिख के रखा है। तो भाई यहाँ पे अगर आप वन मार्क का इस टाइप का क्वेश्चन है ना, अगर आप थोड़ा सा इक्वेशन के फॉर्म में लिख देते हो तो एग्जामिनर भी थोड़ा सा खुश हो जाएगा। तो कैसे लिख दोगे एग्जामिनर को खुश करने के लिए? यहाँ पे एग्जामिनर को खुश करने के लिए हंड्रेड, अच्छा पैकिंग एफिशिएंसी पहले लिख दो तो मजा आ जाएगा एग्जामिनर को। पैकिंग एफिशिएंसी कितना बन जाएगा बेटा, ये आ जाता है सिक्सटी एट परसेंट बीसीसी के लिए। तो एम्प्टी स्पेस कितना बन जाएगा बेटा, एम्प्टी स्पेस बन जाएगा बेटा हंड्रेड माइनस सिक्सटी एट, दस में से आठ चले गए बेटा कितना, दो बच गए, नौ में से छः चले गए बेटा कितना, थर्टी टू परसेंट अगर लिख देते हो तो एग्जामिनर को आ जाएगा बेटा मजा। बात क्लियर है, समझे? बढ़िया से बढ़ते अगले सवाल की तरफ। If the volume, if the volume of a simple cubic unit cell is 6 point, अच्छा ये वॉल्यूम मेंशन कर दिया कितना, सिक्स पॉइंट एट इंटू टेन की power minus twenty three centimetre cube, what is the volume occupied by particles in a unit cell? अब देखो भाई, हम लोगों को total volume of, uh, unit cell दे दिया, तो वॉल्यूम कितना ऑक्यूपाई होगा, कौन सा यूनिट सेल दे दिया, सिंपल यूनिट सेल, कौन सा बेटा, volume occupied particle in a unit cell. तो पार्टिकल, uh, जो होता है बेटा यहाँ पे cubic unit cell simple mention कर दिया, तो सिंपल के लिए कर देंगे सॉल्व। सिंपल के लिए हमको वॉल्यूम दे दिया गया है, number of particle per unit cell एक होता है, ये सारी चीजें पता है हमको, और हमको पूछा गया बेटा volume occupied by one particle in a unit cell, सही है। तो हमको अगर वॉल्यूम ऑक्यूपाइड पता है तो क्वेश्चन बढ़िया से सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है ना, आ, इस क्वेश्चन को, आ, कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, परसेंट, आ, वॉल्यूम ऑक्यूपाइड या पैकिंग एफिशिएंसी जो होता है, ठीक है ना, वॉल्यूम ऑक्यूपाइड कितना रहता है बेटा, फिफ्टी फोर पर फिफ्टी फोर पॉइंट टू रहता है, फिफ्टी फोर परसेंट लिख देते हैं मोटा मोटी क्वेश्चन बढ़िया से सॉल्व करने के लिए। अभी, आ, ये इतना ऑक्यूपाइड है माने volume occupied by particle in unit cell ये फिफ्टी टू, फिफ्टी फोर परसेंट होना चाहिए, तो six point eight eight one seven into ten की पावर ट्वेंटी थ्री का फिफ्टी फोर परसेंट निकाल देते हैं। तो मैं यहाँ पे आंसर कुछ इस तरीके से लिख सकता हूँ एक्सप्लेन करने के लिए, इस बात को समझना। Fifty four percent of 6.817 इंटू टेन की power minus twenty three centimetre cube will be your answer. तो इसको कैसे सॉल्व करा जाता है हमको बढ़िया से पता है। ये सॉल्व करने का टेक्निक पर, सिंपल सा परसेंटेज निकालना था भाई, तो परसेंटेज कैसे निकाल दोगे इसका? 54%, 6.187 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री का 54% माने 54 बाय हंड्रेड। तो क्या कर लेंगे, इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है ना। इसको सॉल्व कर लेंगे, कितना आ जाएगा बेटा ये, मैं इसको 100 से अगर कैंसिल आउट कर देता हूँ या अपन कैलकुलेटर इस्तेमाल कर लेते भाई, क्योंकि, अ, फ्रैक्शन में हमारा जवाब अगर आ रहा है तो इसको कुछ इस तरीके से डिसिप्लिन टूल्स में मैथमेटिक्स से कैलकुलेटर उठा लेते हैं और 54 बाय 100 और इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे बेटा 6.817, एक्चुअली अपन गलत, गलत लिख दिए 817, तो हो गया हमारा 3.68। कितना बेटा, 3.68 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री, इतना आपका जवाब आ जाएगा। ये 817 इसको कर लीजिए मेरे प्यारे बच्चों, क्या बन जाए 6.817। तो हो गया हमारा जवाब सॉल्व, और यही तो है हमारा जवाब जिसका कोई जवाब नहीं, समझे, ठीक है। तो, आ, बढ़िया सा एक मार्क्स के लिए क्वेश्चन आप बढ़िया से सॉल्व कर सकते हो। The number of octahedral voids are formed in a 0.5 mole of a compound forming HCP structure. HCP structure बना रहे। हमारे पास नंबर ऑफ मोल कितने बेटा, हमारे पास नंबर ऑफ मोल है 0.5 मोल, तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड कितने होंगे? तो मैं ऑक्टाहेड्रल वॉइड की बात कर लेता हूँ। So number of octahedral hedral voids will be equal to what बेटा, नंबर ऑफ एटम्स। और नंबर ऑफ एटम्स कैसे निकाल सकते हैं, हमको नंबर ऑफ मोल दिया है तो नंबर ऑफ एटम कैसे निकाल सकते हैं, ये तो पहली बात हो गई। दूसरी बात, number of atoms in any case will be equal to what बेटा, number of mole into Avogadro's number, जो कि हमारा number of mole already mention कर दिया बेटा 0.5। एवोगैड्रोज नंबर कितना है 6.022 इंटू टेन के पावर 23। तो इसको सॉल्व कर दो, 0.5 को क्या मैं 1/2 लिख दूं ताकि आसान हो जाएगा। तो ये कितना, इसको सॉल्व कर दीजिए 3.011। तो यही तो हमारा जवाब निकल के आ जाएगा, जो क्या बन जाएगा 3.011 इंटू टेन की पावर 23 एटम्स। और जितने एटम्स थे उतने ही वॉइड्स भी हो जाएंगे, तो आपका फाइनल आंसर तो बन जाएगा बेटा यही, क्या यही तो बन जाएगा।
क्लियर रह जाएगा। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। यहाँ पे हमारे सॉलिड स्टेट के सारे क्वेश्चन डन है, हम लोग सॉल्यूशन की तरफ बढ़ चुके हैं। तो पहला सवाल, sugar dissolves in a water, sugar पानी में डिसॉल्व क्यों होता है? शुगर इज नॉन पोलर, ये स्टेटमेंट ही गलत है, इससे रिलेटेड है या नहीं है वो अलग है। स्टेटमेंट शुगर नॉन पोलर नहीं है, sugar is polar, water is polar, statement सही है, बट इससे रिलेटेड है या नहीं है ये हमको ढूंढना है। स्टेटमेंट इज करेक्ट, ठीक है ना, रिलेशनशिप करेक्ट है या नहीं उसको ढूंढते, पहले तो स्टेटमेंट करेक्ट है या नहीं ये ढूंढ लेते हैं। It forms hydrogen bonding with water, भाई शुगर हाइड्रोजन बॉन्ड बनाते हैं बिल्कुल इसके साथ, रिलेशन के साथ। Statement is correct along with the relation, यही मोस्ट एक्यूरेट हो जाना चाहिए था, ठीक है ना। Statement correct with relation to the given question. Sugar and water both polar, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। ये स्टेटमेंट क्या है बेटा? सर तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है, बट इसके पर्सपेक्टिव में कौन सा? शुगर एंड वाटर दोनों पोलर, ये, ये भी एक रीजन है सोल्युबिलिटी के पीछे, बट मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन देखो भाई हमारे पास यहाँ पे तीन ऑप्शन करेक्ट है, तो यहाँ पे एक्चुअली सवाल कुछ, uh, which of the, uh, sugar dissolves in water, uh, which of the following is not correct reason, ऐसा होना चाहिए था, तो हमारा जवाब तो ये बन जाता शुगर इज नॉन पोलर, बट तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है, तो मोस्ट एक्यूरेट कौन सा ये आपको यहाँ पे पहचानना था। This statement is also correct, मैं यहाँ पे आपको कोई भी एम्बिग्यूटी नहीं रखूंगा, स्टेटमेंट इज करेक्ट, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है, ये स्टेटमेंट भी correct, but most accurate along with the statement, इसके साथ संदर्भ, याच्या संदर्भाने कुठलं वाक्य जे ते जास्त बरोबर असणार आहे हे आपल्याला शोधायचं होतं, नाही का। बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ। The solubility of gas in a water, solubility of gas in a water, ये हमारा लॉ बन जाता है बेटा। कौन सा लॉ बन जाता है? सोल्युबिलिटी ऑफ गैस, जो हम लोग कोक बोतल वगैरह के लिए जब भी हमको कार्बोनेटेड ड्रिंक्स बनाने हैं, ठीक ना, कोका कोला, पेप्सी या कोई भी सॉफ्ट ड्रिंक, तो उसमें हम लोग CO2 हाई प्रेशर पे पर्च करते हैं। तो जब सोल्युबिलिटी कब बढ़ेगा, तो solubility of gas in water is directly proportional to what बेटा, pressure of gas above. Comment box में आप कौन सा रूल है ये लिखना, pressure of gas above the surface of liquid. बात क्लियर है? सरफेस, लिक्विड के सरफेस पे क्या, क्या रहेगा वो हमको यहाँ पे क्लियर करना था। तो क्या हो जाएगा ये, तो कौन सा हमारा स्टेटमेंट, मैंने जवाब तो लिख दिया, increase with increase in temperature ना, Decreases the increase in temperature, नहीं, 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 decrease is not affected by, अरे भाई इट इज अफेक्टेड। अच्छा यहाँ पे टेम्परेचर लिखा है, छी, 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 छी। Is inversely proportional to what बेटा, जब टेम्परेचर घटेगा तो सोल्युबिलिटी बढ़ेगा, is inversely proportional to what बेटा, टेम्परेचर। तो increases, uh, decreases with increase in temperature, तो ये सही है, सोल्युबिलिटी घटेगा जब टेम्परेचर बढ़ेगा क्योंकि इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। हम लोगों ने यहाँ पे प्रेशर के टर्म में लिखा था, बट इन्होंने क्वेश्चन में टेम्परेचर के टर्म में सवाल पूछ लिया था। बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ। The units of Henry's law constant. भाई हेनरीज का अगर हमको इक्वेशन पता है तो बहुत आसानी से यहाँ पे लिख सकते हैं। तो सोल्युबिलिटी क्या बोलता है बेटा, solubility of gas is directly proportional to pressure, partial pressure, ठीक है ना। चलो मैं यहाँ पे प्रेशर लिख देता हूँ, तो यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को हटा देते बेटा, के एच इंटू व्हाट बेटा, प्रेशर। ये यहाँ पे सोल्युबिलिटी कांस्टेंट बन गया, तो के एच जो है हमारा हेनरीज कांस्टेंट है, हेनरीज कांस्टेंट इज व्हाट बेटा, सोल्युबिलिटी बाय प्रेशर। तो सोल्युबिलिटी का यूनिट क्या है बेटा, अच्छा मैं यहाँ पे रैंडम देखो हमारा यूनिट कौन सा यहाँ पे प्रेशर बार में दे दिया है, सोल्युबिलिटी मोल पर लीटर में दे दिया, तो सोल्युबिलिटी यहाँ पे लिख देते हैं मोल पर लीटर अपॉन प्रेशर क्या है बेटा, यहाँ पे बार में है तो बार में लिख देते हैं, एटमॉस्फेयर में रहता तो एटमॉस्फेयर में लिख देते, प्रेशर का यूनिट बार। ऊपर जाते टाइम क्या बन जाएगा, मोल पर लीटर पर बार। तो देख लेते हैं ये बार कैंसिल आउट, यहाँ पे डेसीमीटर पर, अ, डेसीमीटर क्यूब बोल दिया, ठीक है ना, पर, अ, तो हम लोग देख लेते हैं मोल पर लीटर पर बार बिल्कुल सही है, यहाँ पे पर लीटर नहीं है, यहाँ पे पर बार नहीं है, तो देख लेना आपको यूनिट, ये उल्टा पुल्टा भी अगर, अ, रीअरेंज कर दिया रहता, यूनिट एंड डायमेंशन का सिंपल सा सवाल था जो हम लोग कुछ इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। देखो यहाँ पे मैं मोल पर लीटर लिख दिया, यहाँ पे ग्राम पर एमएल रह सकता है, ग्राम पर लीटर रह सकता है, किलोग्राम पर लीटर रह, किस तरीके से हमको ऑप्शन में दिया उस तरीके से यूनिट को करना है रिप्रेजेंट। समझे मेरे प्यारे बच्चों? The colligative properties of solution, colligative properties क्या होती है बेटा ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज? हाँ, हम्म, हम्म, क्या होती है colligative properties? Colligative properties total हम लोग चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज देखते हैं, और ये colligative properties are depend only on number of particle, ना कि नेचर ऑफ पार्टिकल। मैं अगर 10 शुगर के मॉलिक्यूल ले लूं और 10, अ, सोडियम के, अ, एटम ले लूं, या, अ, मैं 10 कोई भी, अ, नॉन वोलेटाइल कंपाउंड ले लूं, तो उनके प्रॉपर्टी सेम ही आ जाएंगी। उसका मास कितना है, उसका, अ, नेचर क्या है, इससे फर्क नहीं पड़ेगा। इसको हम लोग बोलते हैं कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज। तो colligative properties of solution depends on what बेटा, depends on number of particle, independent of what बेटा, independent on nature of particles, ठीक है, ओके। तो, अ, यहाँ पे देख लेते हैं बेटा, अ, पहला ऑप्शन बारी बारी से पढ़ लेते हैं। Depend on nature of solute particle, गलत। Do not depend on number of solute particle, गलत। सोल्यूट पार्टिकल पे depend. Do not depend on dissociation of solute in a solvent, ये गलत है। डिसोसिएशन पे भी डिपेंड करता है। Depend on number of solute particle, वो आफ्टर डिसोसिएशन हो, बिफोर डिसोसिएशन, डिसोसिएशन के बाद नंबर ऑफ पार्टिकल बढ़ जाएँगे, एसोसिएशन के बाद नंबर ऑफ पार्टिकल घट जाएँगे। अगर कुछ भी नहीं हो रहा है association dissociation, number of particle उतने ही रहेंगे। Ultimately the property will be depend on number of, ये जो है ना बेटा, ये गोल्डन लाइन है, इसको भूलना नहीं है, नंबर ऑफ पार्टिकल, ये इंपॉर्टेंट बात है, बात को समझे। बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ। The following solution or solvent has maximum vapor pressure, ठीक है ना, मैक्सिमम वेपर प्रेशर। तो यहाँ पे भाई वेपर प्रेशर का आपको यहाँ पे पूछ लिया गया है सवाल, तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज के साथ हम लोग इसका रिलेशनशिप ढूंढ लेंगे, ठीक है ना, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज के साथ। तो हमारे colligative properties are depend on number of particle. तो हम लोग सबसे पहले number of particle 1 molar copper sulphate में कॉपर सल्फेट का आयनाइजेशन हो जाएगा बेटा C U S O four, C U S O four से क्या मिल जाएगा आपको, copper plus two plus twice S O four minus two, आ सॉरी एक ही, copper plus two plus S O four minus two. तो एक मोल से मेरे को 2 मोल्स पार्टिकल मिल जाएँगे, नंबर ऑफ पार्टिकल, क्योंकि डिसोसिएशन हो रहा है ना भाई, ठीक है। आगे क्या है बेटा, प्योर सॉल्वेंट वाटर, वाटर है, ठीक है ना। तो फॉलोइंग सॉल्यूशन और सॉल्वेंट, ओके, वाटर है प्योर, ठीक है। तो वाटर आयनाइजेशन तो ऑलमोस्ट निग्लिजिबल रहता है, तो मैं यहाँ पे 1 मोल ही बोल देता हूँ, कोई आयनाइजेशन को अज्यूम नहीं कर रहा हूं मैं। 0.5 मोल कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन, ठीक है ना, 0.5 मोल CuSO4, ये फिर से आयनाइज होके copper plus two plus S O four minus two, point five है तो पॉइंट फाइव इंटू टू, इसका एक और इसका एक कितना बन जाएगा बेटा, यहाँ पे अगर ऊपर 1 मोल से 1 मोल से 2 मोल मिल रहा है तो यहाँ पे 0.5 मोल से यहाँ पे मिल जाएगा आपको 1 मोल, ठीक है। यहाँ पे 2 मोल कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन, अरे भाई ये मतलब क्या, ऐसा सवाल क्यों पूछ लिया, ठीक है ना। तो CuSO4 फिर से आयनाइजेशन होके copper plus two plus S O four minus two, two mole से मिल जाएँगे बेटा 4 मोल पार्टिकल। अगर हमको नंबर ऑफ पार्टिकल पता है तो हम लोग बहुत बढ़िया से बोल सकते हैं कि इसका कॉलिगेटिव पे क्या फर्क पड़ेगा, सही है। तो यहाँ पे आपको सीधी सीधी बात दिख रही है लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर का, तो सब इसमें सोल्यूट है। ऑप्शन नंबर A C and D. Solute है, यहाँ पे कुछ भी सोल्यूट नहीं है, तो सबसे मैक्सिमम वेपर प्रेशर किसका रहेगा बेटा? ये तो वेपर प्रेशर लो करेंगे, तो solute will lower the, solute will lower vapour pressure. यहाँ पे कोई भी सोल्यूट है ही नहीं, तो आपका सही जवाब क्या बन जाएगा बेटा? Pure water. बात समझ में आ रही है? तो नंबर ऑफ पार्टिकल आ जाने से वेपर प्रेशर कम होगा, यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो वेपर प्रेशर मैक्सिमम हो जाएगा। तो दिस अलोंग विद वाटर आ जाएगा। तो मैं क्या बोल दूं, सॉल्यूशन, अ, ये वन मोलर कॉपर तो माने इसमें पानी भी रह जाएगा प्लस वाटर रह जाएगा। This is pure water, this is pure water, this is water. यहाँ पे ये प्योर वाटर है, यहाँ पे अलोंग विद वाटर कोई सोल्यूट आ गया, तो सोल्यूट आ जाने से वेपर प्रेशर जो है वो बेटा लोअर हो जाएगा। होपफुली सवाल आप लोगों को एकदम क्रिस्टल क्लियर रहेगा। बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ, बढ़ते बेटा क्या सवाल है? According to Raoult's law the relative lowering of vapour pressure, RLVP बोल दिया है, ठीक ना, of a solution containing dissolved non volatile solute. तो भाई आरएलवीपी क्या रहता है बेटा? Relative lowering of vapour pressure is equal to what बेटा? Mole fraction of a solute. तो is equal to mole fraction of solvent ना, is equal to mole fraction of solute. Relative ये तो हमारा सीधा सीधा फॉर्मूला है। यहाँ पे एक्स बी लिख देते, एक्स बी क्या रहता है बेटा आपका? मोल फ्रैक्शन ऑफ सोल्यूट। बात क्लियर है? बढ़ा जाए अगले सवाल के। सारे जो ओ, आपके कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज है ना बेटा, सारे के फॉर्मूले अगर आप लिख ले तो that is well and good, वो बढ़िया तरीका रहेगा सारे क्वेश्चंस को अप्रोच करने का। Freezing point depression constant of a solvent is, ठीक ना, freezing point depression constant of solvent is, अच्छा इनवर्सली प्रोपोर्शनल मोलैलिटी, आप इसको लिख ही लेते हैं ना, delta T F depression in freezing point is equal to what बेटा, के एफ इंटू व्हाट बेटा, मोलैलिटी। तो इसको अगर के एफ को मेरे को सॉल्व करना है, K F is equal to what बेटा, delta T F by molality. तो देख लेते हैं, inversely proportional to molality of solution बिल्कुल सही है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मोलैलिटी ना, इंडिपेंडेंट ऑफ मोलैलिटी ना, एक्सप्रेस्ड इन केल्विन। आ भाई ये तो बात इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका यूनिट भी केल्विन किलोग्राम पर मोल ही आ जाता है। तो दोनों ऑप्शन सही है, inversely proportional to molality of a solution. तो भाई ये तो दिक्कत वाली बात है, तो दोनों के दोनों ऑप्शन आपके सही आ जाने चाहिए, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन कांस्टेंट दोनों के दोनों ऑप्शन सही आ जाने चाहिए यार, कोई दिक्कत नहीं। आप एक बार केयरफुली देखो, मैं एक बार क्वेश्चन को एक मिनट जस्ट क्रॉस चेक करा लेता हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। क्लियर है बच्चे लोग? ठीक है, तो जस्ट अ मिनट, एक्चुअली ये क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू, uh, मोलैलिटी भी आ जाना चाहिए, बट आपको सही जवाब जो है मोस्ट, uh, करेक्ट जो है केल्विन किलोग्राम पर मोल ये दे दिया, बट कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। आप, uh, यहाँ पे देख लीजिए, इट इज इनवर्सली रिलेटेड। हम्म, हम्म, हम्म। चलो ठीक है, बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ। Which of the following statement is applicable for 0.1 molar urea solution and 0.1 molar sucrose solution? भाई यूरिया एंड सुक्रोज दोनों के दोनों क्या है बेटा, नॉन वोलेटाइल, और दोनों के दोनों डिसोसिएट नहीं होंगे। मैं इसको अगर पानी में डाल दूं तो मेरे को 0.1 मोलर यूरिया ही मिलेगा इन अ वाटर, और इसकी भी अगर बात करें तो 0.1 मोलर सुक्रोज ही मिलेगा। तो दोनों के पार्टिकल्स की जब बात करते हैं, सेम नंबर ऑफ पार्टिकल है बेटा, क्या है बेटा, सेम नंबर ऑफ पार्टिकल। अगर सेम नंबर ऑफ पार्टिकल्स है तो same values of colligative property भी आ जाएगा, ठीक है ना। तो देख लेते कौन सा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी मेंशन करा है। Osmotic pressure of urea is greater than ना, ग्रेटर और स्मॉलर का कोई सवाल नहीं यहाँ पे, ग्रेटर देन ना भाई। Sucrose solution is not isotonic with urea, भाई आइसोटोनिक माने जिनका ऑस्मोटिक प्रेशर सेम है, ये भी ना। Both of the solution have the same osmotic pressure, माने ये बन जाएगा आपका आइसोटोनिक, टॉनिक लेके आइसो बन जाएगा <laughs> माने दोनों को ऑस्मोटिक प्रेशर जो है वो सेम रह जाएगा। बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ। तो हमारा क्वेश्चन क्या है बेटा, next question, the Henry's law constant of a gas is कितना दे दिया बेटा, 6.7 इंटू टेन की पावर माइनस फोर। तो सबसे पहले तो गिवन क्या क्या है लिख लेते हैं, गिवन थिंग्स। तो गिवन में सबसे पहले क्या मेंशन करके रखा है बेटा, के एच जो कि हेनरीज लॉ गैस कांस्टेंट है, तो कितना है 6.7 इंटू टेन की पावर माइनस फोर। सेकंड आपको क्या दे दिया बेटा, प्रेशर दे दिया, प्रेशर। तो how much is the pressure, it is 0.65 bar. आपको सोल्युबिलिटी पूछ लिया है, क्या पूछ लिया बेटा, सोल्युबिलिटी पूछ लिया, तो कर देते हैं सॉल्व। तो solubility will be equal to what बेटा, के एच इंटू पार्शियल प्रेशर। तो solubility, sorry, K H into partial pressure, K H कितना है बेटा, 6.7 इंटू टेन की पावर माइनस फोर, और पार्शियल प्रेशर कितना है बेटा, 0.65। सॉल्व कर लीजिए, 6.7 एंड 0.65। आप 0.65 को 6.5 लिख दीजिए, ठीक है ना, 6.5, ताकि मल्टीप्लिकेशन, आप 0.65 का भी मल्टीप्लिकेशन कर सकते हो, whichever find suitable for you. तो इंटू टेन की पावर क्या बन गया बेटा ये, अगर मैं 6.5 लिख दिया, 6.5 इंटू टेन की पावर माइनस वन बन जाएगा। आ, इसको बड़ा कर दिया तो करेक्ट है। तो ये क्या जवाब निकल के आ जाएगा बेटा हमारा, दबा पस्तीस, तीन सहा पंचे तीस, तैतीस, तैतीस, तो जीरो, साई सता बेचाळ, तो चार, सहा सहा छत्तीस, चालीस, तो कितना आ गया बेटा, four three four three five five, तो forty three point five five बन जाएगा ये, टू पॉइंट्स रख दिए, तो forty three point five five into ten के power minus five, minus four के टर्म में तो four point three five five into ten के पावर माइनस फोर बन जाएगा, जो कि आपका सही जवाब कौन सा निकल के आ रहा है बेटा, option number A. Hopefully question बढ़िया से क्लियर है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं बेटा, क्या है, what are the hypertonic solution. यहां से आपके थियोरेटिकल, अ, सवाल शुरू हो जाता है। हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, जब मेरे पास सॉल्यूशन है बेटा, सॉल्यूशन ए, सॉल्यूशन ए और दूसरा है बेटा सॉल्यूशन बी, तो जब मैं ऑस्मोटिक प्रेशर अगर चेक करता हूं, ऑस्मोटिक प्रेशर चेक करता हूं, तो जिस, तो this is always in a comparison. जब भी हमको आइसोटोनिक, हाइपरटोनिक, हाइपोटोनिक, जब भी ये सारी टर्मिनोलॉजी जब हम लोग देखते हैं तो एटलीस्ट हम लोग दो सॉल्यूशंस को कंपेयर करते हैं, उनको ऑस्मोटिक प्रेशर कंपेयर करते हैं। तो जिस सॉल्यूशन का ऑस्मोटिक प्रेशर ज्यादा है उसको हाइपरटोनिक सॉल्यूशन बोल देते हैं। तो, आ, तो कुछ इस तरीके से लिख दे, चलो, तो सॉल्यूशन विथ और सॉल्यूशन अंडर द कंसिडरेशन, ठीक है ना। तो लेट से सॉल्यूशन अंडर कंसिडरेशन, ठीक है ना, तो ए एंड बी। जब मैं ऑस्मोटिक प्रेशर की जब बात करूं बेटा, ऑस्मोटिक प्रेशर की जब बात करूं, let say if, if A is greater than B और B is greater than A, तो इस केस में हम लोग क्या बोल देंगे बेटा, A is a hypertonic solution. A is what बेटा, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, और इसी केस में B is a hypotonic solution. In a second case B is what बेटा, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, और इस सेकंड केस में क्या बन जाएगा बेटा, A is a hypotonic solution. तो यहां से आप लोग कई सारे, अगर दोनों का सेम है तो आइसोटोनिक सॉल्यूशन बोलते हैं, तो ऑलमोस्ट छह सात क्वेश्चन आपके एक ही कंसेप्ट पे डिजाइन हो जाएंगे। What is the cryoscopic constant? भाई क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट कब बोलते हैं? तो क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट हम लोग तभी बोलते हैं जब हम लोग, आ, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट ढूंढते हैं। So delta T F is equal to what बेटा, के एफ इंटू मोलालिटी। तो जब molality if, if, if molality is equal to one, then, then K F को क्या बोलते हैं बेटा, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। क्या बोलते हैं बेटा, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट बोलते हैं, ठीक है।
क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट बोल देते हैं, या सिंपली आप केएफ को क्या बोल सकते हो बेटा, फ्रीजिंग पॉइंट कांस्टेंट बोल सकते हो इन जनरल, ठीक है। बढ़ा जाए अगले, write the effect of dissolution of a non volatile solute, of a non volatile solute on the freezing point of a solvent. तो भाई कोई भी, कोई भी अगर हम लोग नॉन वोलेटाइल सोल्यूट ऐड करते हैं तो फ्रीजिंग पॉइंट जो है बेटा वो घट जाता है, depression of a freezing point. तो कंसेप्ट की कंसेप्ट क्या बन जाएगा बेटा आपका, तो सीधी बात है, ठीक ना, क्या है, डिप्रेशन इन अ फ्रीजिंग पॉइंट। बात क्लियर है, चलो बढ़ा जाए आगे। Write the expression for relative lowering of vapour pressure. RLVP का यहाँ पे सीधा सीधा डायरेक्टली फॉर्मूला पूछ लिया गया आरएलवीपी का, relative lowering of vapour pressure. तो भाई मैं आपको इन, इन दिस पर्टिकुलर, या मैं आई थिंक ऑलरेडी बता भी चुका हूँ सारे फॉर्मूले, ऑल द फॉर्मूलाज ऑफ व्हाट बेटा, कहाँ पे गया, all the formulas of colligative property. चलो नहीं बताया तो अभी बता देते हैं, बट आप लोग सारे फॉर्मूलाज लिखना। यहाँ पे आरएलवीपी का पूछ लिया तो relative lowering of vapour pressure is equal to what बेटा, mole fraction of what solute. This is the simplest formula. अब relative lowering of vapour pressure को अगर आप लोगों को लिखना है तो आप, अ, किस तरीके से लिख सकते हो। सो, मैं कुछ, अच्छा चलो एक काम करते हैं ना, सभी के लिए हम लोग, अ, फॉर्मूलेज लिख देते हैं, नॉट ओनली आरएलवीपी, मैं सारे के फॉर्मूलाज यहाँ पे लिख देता हूँ। क्या कर देते बेटा, सारे फॉर्मूलेज यहाँ पे लिख देते हैं बारी बारी से। तो आगे से कोई भी फॉर्मूला आ जाए, relative lowering of vapour pressure, दूसरा एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है, तीसरा depression in freezing point, freezing point, and the last one क्या बन जाएगा बेटा, फोर्थ वन ऑस्मोटिक प्रेशर। क्या बेटा, ऑस्मोटिक प्रेशर। तो हाउ डू वी राइट, लास्ट से ही शुरू कर देते हैं, pi is equal to C R T. अभी अगर आप वन टॉप फैक्टर जोड़ते हो तो आगे आई जुड़ जाएगा यहाँ पे कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख देते हैं, freezing point delta T F is equal to what बेटा, K F into molality. Elevation in boiling point delta T B is equal to what बेटा, के बी इंटू मोलैलिटी। बात समझ में आ रही है? Relative lowering of vapour pressure अगर बात करी जाए, R L V P is equal to what बेटा, Mole fraction of a solute solute यहाँ पे मैं एक्स भी जनरली लिखते हैं, बट यहाँ पे सिंपली क्या लिख देते बेटा, सोल्यूट कुछ इस तरीके से लिख देते हैं। होपफुली चीजें सारी क्रिस्टल क्लियर रहेगी और आपको क्वेश्चन जो है एकदम क्रिस्टल क्लियर रहेगा। बात क्लियर है बेटा? क्लियर है? तो अगर आपको डिटेल में फॉर्मूला, वैसे अ, अगर आप इसको तोड़ के लिखना चाहते हो तो इसको तोड़ के भी लिख सकते हो आर एल वी पी को। तो डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट माने आप यहाँ पे कुछ इस तरीके से delta P by P naught is equal to mole fraction of solute कुछ इस तरीके से लिख सकते हो। ठीक है, बढ़ा जाए आगे। तो स्टेट राउल्ट्स लॉ, अभी यहाँ पे जो भी डेफिनेशन है बेटा राउल्ट्स लॉ, इनको आप फॉर्मूला के बेसिस पे ध्यान में रख सकते हो, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है। तो राउल्ट्स लॉ क्या बोलता है बेटा, partial pressure of any component, partial pressure of let's say A is equal to what बेटा, पी टोटल, क्या बेटा, P total into mole fraction of A. तो कुछ इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं बेटा, इस राउल्ट्स लॉ को आप इसी को आप स्टेटमेंट में लिख सकते हो, ठीक है ना। ठीक है, ओके, अरे सॉरी, अरे ये पी टोटल नहीं रहना चाहिए, it should be vapour pressure of pure component ये इनटू what बेटा, मोल फ्रैक्शन ऑफ ए, कुछ इस तरीके से कर देते हैं अपन। यहाँ पे पी टोटल का कब लग जाएगा, यहाँ पे Dalton's law of partial pressure लग जाएगा। P total will be equal to what बेटा, partial pressure of A plus partial pressure of B likewise. ठीक है, तो यहाँ पे पार्शियल प्रेशर्स को हम लोग किस तरीके से डिटरमाइन करते हैं, यही राउल्ट्स लॉ का स्टेटमेंट है। तो partial pressure of A will be equal to what बेटा, vapour pressure of pure solvent A into what बेटा, it's a mole fraction. Similarly for let's say PB लिखना है तो partial pressure of B will be equal to what बेटा, pure vapour pressure of B into what बेटा, मोल फ्रैक्शन ऑफ बी। कुछ इस तरीके से हम लोग इसको डिफाइन कर लेते हैं। बात समझ में आ रही है बेटा? चलो बढ़ा जाए आगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या है बेटा, Henry's law, state Henry's law. तो हेनरीज लॉ क्या है बेटा, solubility of gas is directly proportional to what बेटा, पार्शियल प्रेशर। क्या बेटा, partial pressure of gas, partial pressure of gas above the solution. तो सोल्युबिलिटी यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट, हेनरीज कांस्टेंट रख देते इनटू what बेटा, पार्शियल प्रेशर, ठीक है ना। Partial pressure of let's say solubility of A ढूंढ रहे तो पार्शियल प्रेशर ऑफ ए लिख देंगे कुछ इस तरीके से। ये मॉडिफाइड स्टेटमेंट, देखो आप स्टेटमेंट से बने फॉर्मूला से आप स्टेटमेंट बहुत आसानी से बढ़िया से इसको बना सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। बढ़ा जाए आगे, what type of solution exhibit positive deviation from what बेटा, positive deviation from the Raoult's law. तो एक ही स्टेटमेंट में वन मार्कर का क्वेश्चन है तो कुछ इस तरीके से पॉजिटिव डेविएशन कौन दिखाएगा बेटा, तो सॉल्वेंट सॉल्वेंट इंटरैक्शन, यहाँ पे बारी बारी से लिख देते हैं। पहला सॉल्वेंट सॉल्वेंट इंटरैक्शन, दूसरा लिख देते बेटा सोल्यूट सोल्यूट इंटरैक्शन। इस कंसेप्ट को समझ लिया तो डन है। तो सॉल्वेंट सॉल्वेंट इंटरैक्शन और, अ, सोल्यूट सॉल्वेंट इंटरैक्शन हैज व्हाट बेटा, या अट्रैक्टिव फोर्स इंटरैक्शन, या आप इसको बोल दो भाई अट्रैक्टिव फोर्स, क्या लिख दो, अट्रैक्टिव फोर्स। यहाँ पे भी क्या कर दो भाई, अट्रैक्टिव फोर्स। इन दोनों के केस में इज ग्रेटर देन व्हाट बेटा, सोल्यूट सॉल्वेंट इंटरैक्शन, या इसको क्या बोल दो भाई, अट्रैक्टिव फोर्स। क्या लिख दो भाई, अट्रैक्टिव फोर्स। अगर ये कम है तो पॉजिटिव डेविएशन ज्यादा है तो निगेटिव डेविएशन बन जाता। इतना सिंपल सी ये बात है, इसी को वर्ड्स में लिख दो, आपका जवाब मिल जाएगा। What is the enthalpy change and volume change of mixing of two components forming ideal solution? भाई आइडियल सॉल्यूशन पहला क्या है बेटा, वॉल्यूम चेंज। कब बेटा, मिक्सिंग। तो इसको लिखा जाता है बेटा, इसको लिखा जाता है बेटा delta V, change in volume, volume change upon mixing, ठीक है ना। दूसरा क्या है बेटा, व्हाट इज द एंथैल्पी चेंज। हाँ दूसरा एक लिख दिया बेटा एंथैल्पी चेंज, माने व्हाट बेटा, डेल्टा एच ऑफ मिक्सिंग। ये कितना होना चाहिए जब आइडियल सॉल्यूशन बनेगा, तो for ideal solution delta H of mixing should be zero and delta V of mixing should also be zero. माने कोई भी चेंज नहीं आना चाहिए, माने ना कोई अट्रैक्टिव इंटरैक्शन रहना चाहिए, ना कोई रिपल्सिव इंटरैक्शन रहना चाहिए जब आप दो कंपोनेंट्स को मिक्स कर दो। क्लियर है भाई कंसेप्ट? होपफुली एकदम बढ़िया से क्लियर हो गया होगा सभी बच्चों का। बढ़ा जाए अगले टॉपिक की तरफ, ठीक है ना। तो बढ़ते बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन क्या है बेटा, What is the percentage dissociation, percent dissociation of 0.1 molar solution of acetic acid के दे दिए। अरे इस टाइप के क्वेश्चन तो हम लोग ऑलरेडी सॉल्व कर लिए भाई, ये फिर से तो नहीं आ गया। अरे ये फिर से वही सेम क्वेश्चंस आ गए, तो जरा रुको, ये, अ, सेम क्वेश्चंस यहाँ पे रिपीट हो चुके हैं, राइट। तो हम इन, इनको डिलीट कर देते हैं एक मिनट में, सारे क्वेश्चन फिर से वही। देखो आयनिक इक्विलिब्रियम वाले जो क्वेश्चन है यहाँ पे ना भाई ना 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 ना, नहीं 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 नहीं, अच्छा रिपीट नहीं हुआ, रिपीट नहीं हुआ, करेक्ट है। पहली बार हम लोग ये क्वेश्चंस देख रहे हैं तो कर देते हैं इन, इन क्वेश्चंस को सॉल्व। क्या, what is the percentage dissociation of point one molar solution of acetic acid, के दे के रखा है टेन की पावर माइनस फाइव। तो परसेंट डिसोसिएशन कैसे निकाल देते हैं? परसेंट डिसोसिएशन माने परसेंट आप बोल सकते हो बेटा अल्फा, क्या लिख सकते हो भाई? परसेंट अल्फा लिख सकते हो। परसेंट अल्फा कैसे लिखते हो बेटा? अल्फा इंटू व्हाट बेटा? हंड्रेड। तो हमारा टास्क है अल्फा को ढूंढना, तो alpha is equal to what बेटा? Under root K A by C, क्या बेटा? के ए बाय सी। तो हमको के भी दे के रखा है बेटा, के कितना? टेन की पावर माइनस फाइव, तो के को लिख देते बेटा टेन की पावर माइनस फाइव। कॉन्सेंट्रेशन कितना दे के रखा है बेटा? Point one molar. Point one molar को क्या मैं टेन की पावर माइनस वन लिख सकता हूँ? बिल्कुल, डिवाइडेड बाय टेन की power minus one. Minus one ऊपर जाता टाइम प्लस वन हो जाएगा, प्लस वन और माइनस फाइव कितना बन जाएगा बेटा? माइनस फोर, और अंडर रूट ये बन जाएगा बेटा टेन की पावर माइनस फोर। और टेन की पावर माइनस फोर को अगर आप बाहर निकाल लो तो आपको क्या मिल जाएगा बेटा? टेन की पावर माइनस टू। तो alpha will be equal to what बेटा? टेन की पावर माइनस टू। अब ये टेन की पावर माइनस टू को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ? जीरो पॉइंट जीरो वन, बिल्कुल लिख सकते हैं। जीरो पॉइंट जीरो वन की वैल्यू यहाँ पे लिख दीजिए फर्दर, तो zero point zero one into what बेटा? हंड्रेड, तो ये निकल के आ जाएगा बेटा आपका वन। क्या निकल के आ जाएगा बेटा? वन। तो आपका सही जवाब हो जाना चाहिए ऑप्शन नंबर बी। होपफुली चीजें क्लियर है। अगर आपको ये कैलकुलेशंस में थोड़ा बहुत गड़बड़ी लग रही है तो आप लोग क्रॉस चेक हमेशा करके देख लिया करो, ठीक है बेटा। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। For the reaction HCl plus water is giving H3O plus and Cl minus, which of the following is conjugate acid and base pair? ठीक है ना, तो यहाँ पे कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर हमको पूछा गया, तो देखते हैं किस तरीके से इस कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर को हम लोग निकाल देते हैं, ठीक है। तो कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर जब आप ढूंढ रहे हो तो ये क्वेश्चन इतना अमेजिंग बन जाता है बेटा, मैं आपको बता दूं, यहाँ पे मैं आपको पूरा कंसेप्ट ही, अ, क्रिस्टल क्लियर बता दूं, ठीक है ना, पूरा क्वेश्चन ही मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ किस तरीके से इसको लिखा जाता है। तो रिएक्शन फिर से एक बार लिख लेते हैं। HCl, this is acid, तो एसिड के साथ अगर वाटर है तो it will behave as a base, base के साथ रहता तो acid will behave as what बेटा, sorry water will behave as a acid. मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, अगर एसिड के साथ वाटर है तो वाटर बिहेव करेगा एज अ बेस, और अगर वाटर बेस के साथ है तो वाटर बिहेव करेगा एज एसिड। तो आपका यहाँ पे देखो प्रोडक्ट क्या मिल जाता है आपको, H three O plus plus C L minus. देखो भाई, जब भी आप ये एसिड बेस के टर्म में ये चीजें लिखते हो तो आपको करना है, एसिड जब H प्लस लूज कर देता है तो बच जाएगा सी एल माइनस। क्या बच जाएगा बेटा, सी एल माइनस बच जाएगा। और सी एल माइनस अगर बच जाता है, एसिड से आपको हमेशा मिलता है बेटा कॉन्जुगेट बेस। क्या मिल जाता है बेटा? कॉन्जुगेट बेस। और बेस से हमेशा क्या मिल जाता है बेटा? कॉन्जुगेट एसिड। क्या बेटा? कॉन्जुगेट एसिड। तो कॉन्जुगेट एसिड और बेस हमको ढूंढना था। अगर हमको कॉन्जुगेट बेस ढूंढना रहता तो हम लोग क्या करते? देखो आपको सारी टर्मिनोलॉजी यहाँ पे दी है। कॉन्जुगेट एसिड और बेस अगर हमको ढूंढना है तो H three O plus and water हम लोग लिख देंगे। बट अगर हमको conjugate acid and conjugate base लिखना है तो H three O plus and C L minus, जो कि यहाँ पे ऑप्शन नहीं है, ठीक है ना। बट हमको सिर्फ कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर देखना है, तो this is conjugate acid and this is base. तो आपका सही जवाब हो जाना चाहिए बेटा ऑप्शन नंबर सी। होपफुली क्वेश्चन एकदम क्रिस्टल क्लियर है। बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ। In a biochemical system pH of a blood in our body is maintain due to following buffer. हमारी बॉडी में इनमें से ऐसा कौन सा बफर है जिसकी वजह से भाई ये आपका बायोकेमिकल माने इक्विलिब्रियम का एक बढ़िया सा एप्लीकेशन है जहां पे हम लोग पीएच पढ़ते हैं। तो पीएच का एक बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है, बफर का एक बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है, जहां पे जब बायोकेमिकल सिस्टम, जब हम ह्यूमन बॉडी को पढ़ रहे हैं तो which of the following, uh, system, biochemical system will behave as what बेटा? बफर। बफर जैसा कौन सा सिस्टम काम करेगा? तो एक सीधी सी बात है, वी, वी, uh, ब्रीद ऑक्सीजन और CO2 छोड़ते हैं। तो भाई CO2 जो है ना, CO2 with water, CO2 with water at high pressure, ठीक है, तो ये बना देता है बेटा H2CO3, ठीक है ना, बना देता है H2CO3। और H2CO3 equilibrium में रह, रह सकता है H plus plus HCO3 minus. तो ये टोटल इक्विलिब्रियम है। This can be again in equilibrium what बेटा, H plus plus, अच्छा मैं सिर्फ HCO3 की बात करता हूँ, HCO3 minus which is in equilibrium with what बेटा, H plus plus CO3 minus two, कुछ इस तरीके से। तो भाई यहाँ पे अगर मैं कार्बोनिक एसिड की बात करूं तो एक ही ऐसा कंपोनेंट है हमारी बॉडी में कार्बोनिक एसिड, तो carbonic acid H2CO3 which is in equilibrium बेटा HCO3, तो this is the only choice जो बफर जैसा काम कर सके ब्लड में। दिस इज द ओनली माने, अ, अ, CO2 भी, अ, कैरी आउट हो रहा है बेटा थ्रू ब्लड, ठीक है ना, जो हम लोग, अ, का एक्सहेल कर रहे हैं, राइट। बढ़ा जाए अगले क्वेश्चन की तरफ, क्या है, if IP, uh, is the ionic product, okay, and KSP is the solubility product, ठीक है। तो हमको पूछा क्या गया बेटा इन दोनों के केस में, uh, the solubility product, the precipitation of the compound will occur under the condition when, तो हमको कंडीशन पूछा गया बेटा, condition for precipitation, condition for प्रेसिपिटेशन। और ये सारे कंडीशन हम लोगों ने बहुत बढ़िया, तीन ही कंडीशन होते हैं, कौन से कंडीशन में प्रेसिपिटेशन होगा, कौन से प्रेसिप-, कौन से कंडीशन में प्रेसिपिटेशन नहीं होगा, कौन से केस में जस्ट आपको सैचुरेटेड सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो ionic product if it is greater than, अगर आयनिक प्रोडक्ट, अ, प्रोडक्ट ज्यादा है देन द सोल्युबिलिटी, तो वो क्या बन जाएगा बेटा, प्रेसिपिटेट फॉर्म कर देगा। And that is the simple condition जहां पे आपको मिल जाएगा बेटा प्रेसिपिटेशन। ठीक है, बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ। NH4H, uh, NH4F is salt, is salt of weak acid HF, okay, जिसका K दे दिया 7.2 into 10 की power minus four and weak base NH4OH K भी दे दिया बेटा। The solution of NH4F will be, आ, ये बढ़िया है। NH4F ये बनेगा कैसे, सबसे पहले ये बात देख लेते हैं। तो ये, अ, बनेगा बेटा HF प्लस अमोनिया से, किससे बेटा, अमोनियम हाइड्रोक्साइड NH4OH, ठीक है ना, प्लस में क्या लिख दो बेटा, HF। तो ये हमारा क्या है बेटा, दोनों वीक एसिड है, क्या है बेटा, this is weak acid and this is weak base, दोनों वीक है। वीक बेस का के भी, अ, यहाँ पे मेंशन कर देते बेटा 1.8 इंटू टेन की पावर व्हाट बेटा माइनस फाइव, और वीक एसिड का के दे के रखा है बेटा यहाँ पे हमको 7.2 इंटू टेन की पावर माइनस फोर। आ, ये बात है, ये दोनों मिलके बना रहे हैं बेटा सॉल्ट। क्या बना रहे हैं, सॉल्ट। क्या बना रहे हैं बेटा, N H four plus F minus plus आपको बाई प्रोडक्ट क्या मिल जाएगा बेटा, वाटर मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा बेटा, यहाँ से H प्लस, यहाँ से OH माइनस हटा के वाटर लिख दो, दिस इज सॉल्ट। भाई हमको एक सिंपल सी बात पता है, जो बात मैं अगली स्लाइड ऐड करके सारी चीजें एकदम क्रिस्टल क्लियर लिख देता हूँ। साल्ट हाइड्रोलिसिस वाला क्वेश्चन है, साल्ट हाइड्रोलिसिस वाला क्वेश्चन है, आपको तीन चीजें ध्यान में रखनी है, ठीक है ना, ठीक है ना। सॉल्ट मैं यहाँ पे एसिड लिख देता हूँ, यहाँ पे बेस लिख देता हूँ, ठीक है ना, यहाँ पे सॉल्ट लिख देता हूँ, सॉल्ट लिख देता हूँ। अच्छा सॉल्ट इन दोनों का, अ, सॉल्ट ही बनेगा। मैं नेचर लिख देता हूँ, nature of water after hydrolysis, after what बेटा, हाइड्रोलिसिस। भाई अगर ये चीज आप लोगों ने देख ली ना, आपको सीईटी में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। आपको, आप एमएचटी सीईटी का भी इसके बाद पेपर सॉल्व करते हो ना, तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। एसिड कैसा है फिर बेस कैसा है वो डिसाइड करेगा आपका nature of water after what बेटा, हाइड्रोलिसिस, आफ्टर हाइड्रोलिसिस। बात समझ में आ रही है? तो लिखते जाते बेटा बारी बारी से। तो पहला Strong acid strong base, इसका जो सॉल्ट बनेगा, सॉल्ट का हाइड्रोलिसिस करके इसको प्लस कर देते ना, strong acid plus strong base, जो सॉल्ट बनेगा उसका नेचर रहेगा बेटा न्यूट्रल। क्या रहेगा? न्यूट्रल। मैं यहाँ पे strong acid plus strong base अगर मैं लिख दूं, इक्विमोलर कॉन्सेंट्रेशन प्रोवाइडेड दैट, तो यहाँ पे नेचर रहेगा बेटा एसिडिक। क्या रहेगा बेटा? एसिडिक। मैं यहाँ पे आ, अरे स्ट्रॉन्ग बेस लिख दिया फिर से, वीक बेस, ठीक है। यहाँ पे weak acid plus strong base, water का नेचर रहेगा बेटा बेसिक। इसके सॉल्ट, इसका सॉल्ट बनेगा, सॉल्ट को पानी में डाला तब जाके ये नेचर ढूंढ रहे हैं। जब मैं दोनों weak acid plus weak base लिख लेता हूं, ये एसिडिक हो सकता है, बेसिक हो सकता है, न्यूट्रल हो सकता है। तो ये कौन, मोस्टली तो एसिडिक और बेसिक में ही पूछा जाएगा, न्यूट्रल तो आपको नहीं पूछा जाएगा, बट फिर भी बता देते हैं। तो आपको बता दे जिसका के ज्यादा, इफ के इज मोर, तो एसिडिक कब रहेगा? के ग्रेटर देन के बी। बेसिक कब रहेगा बेटा? के बी ग्रेटर देन के। तो आपका सवाल का जवाब तो आपको यहीं पे मिल गया है, ठीक है ना। आपका एसिडिक ज्यादा है या बेसिक ज्यादा, ये ढूंढ लेते हैं। किसका कौन सा वैल्यू ज्यादा है, हाई वैल्यू है, तो वही तो आपको करना है। क्या है बेटा? K is greater than K B, पहला कंडीशन। इन दिस केस क्या हो रहा है बेटा? K greater than K B, therefore क्या रहेगा बेटा? एसिडिक रहेगा। क्या रहेगा बेटा? एसिडिक रहेगा, बट ये स्लाइटली रहता। क्या रहेगा बेटा? स्लाइटली ही एसिडिक, स्लाइटली ही बेसिक रहता। तो देखो एक ही स्लाइड में आगे कोई भी सवाल आ जाए और इवन एमएचटी का कोई भी सवाल आ जाए, अगर आपको सॉल्ट हाइड्रोलिसिस के ऊपर सवाल बन रहा है भाई, तो देखो कितना अमेजिंग ट्रिक है, कितना बढ़िया से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, राइट। बढ़ते बेटा अगले सवाल की तरफ, ठीक है। क्या है? The theory which explains the amphoteric nature of water. Water जो है बेटा, वाटर जो है बेटा एम्फोटेरिक नेचर दिखा रहा है। एम्फोटेरिक नेचर माने acidic as well as basic, ये दोनों दिखा रहा है। इसका मतलब क्या है बेटा? वाटर बिहेव्स एज एसिडिक भी है और बेसिक भी है। तो आपको करना क्या है? एसिडिक और बेसिक दोनों है, तो कैसे वाटर कैसे एसिडिक और बेसिक दोनों जैसा बिहेव करता है? तो वाटर में क्या करेंगे बेटा, H प्लस को जोड़ देंगे और वाटर से H प्लस को निकाल देंगे, तो क्या बन जाएगा यहाँ पे OH माइनस मिल जाएगा और यहाँ पे H थ्री ओ प्लस बन जाएगा। तो वाटर H प्लस का लेन देन करता है और H प्लस हम सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे कौन से टर्म में हम लोग, अरे चलो भाई पूरा एक ही क्वेश्चन में सारी बातें आ गई तो तभी जाके मत, मतलब समझेगा और बढ़िया से मजा भी आएगा।
H plus and O H minus, acid H plus देता है, बेस ओ एच माइनस देता है, कहाँ पे बेटा? वाटर में। लेविस इलेक्ट्रॉन डोनर एक्सेप्टर, ठीक है, डोनर बेस एक्सेप्टर एसिड। ये ओस्टवाल्ड थ्योरी नहीं रहना चाहिए, या लेविस अरेनियस, ये ब्रॉन्स्टेड लॉरी और ये, अ, लक्स फ्लड एक थ्योरी रहता है, ठीक है ना। ब्रॉन्स ओस्टवाल्ड नहीं रहेगा भाई, ओस्टवाल्ड नहीं रहेगा। तो ब्रॉन्स्टेड, ब्रॉन्स्टेड थ्योरी में क्या आ जाएगा बेटा? अच्छा ओस्टवाल्ड थ्योरी रहेगा भी थी, I am not very much sure ये ओस्टवाल्ड थ्योरी एग्जैक्टली क्या है, बट यस लक्स फ्लड थ्योरी एक रहता है, ठीक है ना, लॉरी ब्रॉन्स्टेड रहता है, लेविस है, अरेनियस है, ये ओस्टवाल्ड थ्योरी मेरे को, I am not having idea. तो ब्रॉन्स्टेड लॉरी में क्या रहता है बेटा? H plus donor, H plus acceptor. तो डोनर जो है एसिड है, एक्सेप्टर जो है वो बेस है। तो भाई वाटर जो है एच प्लस और ओ एच माइनस के टर्म में बात करें तो सिर्फ और सिर्फ एक ही थ्योरी यहाँ पे फिट बैठेगा। वाटर जो है बेटा ये इलेक्ट्रॉन दे सकता है, इलेक्ट्रॉन ले नहीं सकता, तो लेविस का थ्योरी नहीं बैठेगा। बट एम्फोटेरिक नेचर, हाँ तो ये बात है, वाटर जो है बेटा the theory which explains the amphoteric, हाँ नेचर ऑफ वाटर, माने वाटर जो है एसिड और बेस दोनों जैसा बिहेव करता है सिर्फ वाटर में, this is in case of water, तो इसीलिए the best option will be what बेटा, ब्रॉन्स्टेड लॉरी आपका सही जवाब बन जाएगा, सही है। तो पीकेबी, पीकेबी पूछ लिया बेटा ऑफ वीक बेस, केबी दे दिया आपको, तो केबी एंड पीकेबी का, अ, रिलेशनशिप क्या रहता है बेटा, KB is equal to minus, या पीकेबी लिख देते हैं, PKB is equal to minus log to the base ten of what बेटा, केबी। सिंपल सा रिलेशनशिप है। तो केबी का वैल्यू कितना दे दिया बेटा, वैल्यू यहाँ पे पुट कर देते हैं, क्या बेटा, minus log to the base ten, KB कितना दे दिया बेटा आपको यहाँ पे, टेन की पावर माइनस फाइव, इसको लिख देते हैं माइनस फाइव आगे आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस फाइव बन जाएगा, लॉग टेन वन आ जाएगा, तो सिर्फ आंसर फाइव ही आ जाएगा, जो कि आपका सही जवाब बन जाएगा फाइव। होपफुली क्वेश्चन एकदम बढ़िया से आप लोगों को क्लियर रह गया होगा। क्लियर है बेटा, बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ, ठीक है, तो बढ़ते हैं। Name the buffer which is used to maintain pH 8 to 10 for the precipitation of third group in a qualitative analysis. बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है बेटा, क्वालिटेटिव एनालिसिस के लिए डायरेक्टली ये सवाल पूछ लिया है बेटा, ठीक है ना। तो बफर जो रहता है बेटा ये हम लोग यूज करते हैं weak base NH4OH plus salt of weak base plus strong acid, जो कि NH4Cl रह जाता है। तो this is a buffer which we directly use. तो फैक्चुअल क्वेश्चन है, फैक्चुअल क्वेश्चन, आपको ये फैक्ट पता है तो बढ़िया है, तो आप डायरेक्टली वहाँ से सवाल का जवाब दे सकते हो। बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ। तो क्या, write the solubility product of sparingly soluble salt B I B I two S three. तो सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट लिखने का अपना एक तरीका रहता है बेटा, तो इसको सबसे पहले तो आयनाइज कर देते हैं, B I two S three तो इसको अगर मैं आयनाइज कर दिया तो मेरे को क्या मिल जाता है बेटा? Twice B I plus three plus thrice S two minus ठीक है? कुछ इस तरीके से। भाई जब मैं इसका सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट लिखूँगा तो कुछ इस तरीके से लिख देंगे, बात को समझो। ये इतना, वैसे Al two O three same example हम लोग लिखते हैं right same category Al two O three इसको भी कुछ इसी तरीके से twice aluminium plus three plus thrice O minus two इसका हम लोग ऑलरेडी सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट पूछ, लिख चुके हैं, बोलो हाँ या ना। और हम लोग इसका सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट हम अपनी किताब में भी सॉल्व करें। तो अभी दोनों को सॉल्व करके बताएँगे कि ये सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट निकाला कैसे जाएगा, सही है? वैसे एल्यूमिनियम ऑक्साइड का सोल्युबिलिटी नहीं निकालते बट हम लोग इसको उसी तरीके से सॉल्व करें। एक्चुअली हम लोग एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्व कर रहे थे बट हम लोग एल्यूमिनियम ऑक्साइड का भी सोल्युबिलिटी लिखते टाइम कैसे लिख देंगे बेटा, बात पे गौर करना। तो सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट हाँ सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट फॉर्मूला क्या रहता है बेटा, पहले केस में लिख देते हैं, ठीक है ना। तो टू इंटू आप बिस्मथ का जो भी या कुछ इस तरीके से लिख देते हैं, बिस्मथ प्लस थ्री की पावर स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट आप क्या आ जाता है बेटा इसका, दो इंटू सल्फर माइनस टू का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट क्या आ जाएगा बेटा, थ्री। जब इसका सोल्युबिलिटी लिखना है बेटा तो सोल्युबिलिटी लिखते टाइम कुछ इस तरीके से लिख देंगे, बिस्मथ कितने बेटा, टू, बिस्मथ के इंस्टेड ऑफ सोल्युबिलिटी लिख देंगे power two into instead of sulphur, instead of sulphur, ये सल्फर है और ये सोल्युबिलिटी, इस बात को समझो तो बच्चे कंफ्यूज नहीं होना यहाँ पे। सल्फर कितना है बेटा, थ्री की पावर कितना बेटा, थ्री, ये सोल्युबिलिटी है, इस बात को समझो। तो इसको सॉल्व कर लेंगे बेटा, तो फोर एस का स्क्वायर इंटू सत्ताईस, तो ट्वेंटी सेवन एस क्यूब। तो आप मल्टीप्लाई कर दो भाई, सॉल्व करते जाइए मेरे प्यारे बच्चों। सत्ताईस चौक वन जीरो एट कितना भाई, one zero eight sulphur base sorry solubility base same है, तो प्लस टू प्लस थ्री कितना आ जाएगा बेटा, सोल्युबिलिटी के पावर फाइव। तो सही जवाब क्या बन जाएगा बेटा, वन जीरो एट इंटू सोल्युबिलिटी की पावर फाइव। तो ये आपका सही जवाब बन जाएगा और इसीलिए इसके लिए भी सेम जवाब आ जाएगा फॉर दिस आल्सो। तो कुछ इस तरीके से आपको करना पड़ता है बेटा सॉल्व सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट को। बढ़ते अगले सवाल के साथ, what is the pOH if the hydrogen ion concentration in a solution what बेटा वन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। देखो भाई हमको पीएच पीओएच ही निकालना है हमको, पी बट यहाँ से H plus का कॉन्सेंट्रेशन दिया, तो हमको एक सिंपल सा रिलेशनशिप पता होता है, pH plus pOH is equal to what बेटा फोर्टीन। हम पीएच तो ढूंढ लेंगे बट हमको पीओएच ढूंढना है, तो pOH will be equal to what बेटा 14 माइनस पीएच, तो 14 माइनस पीएच निकाल लेते हैं भाई इस साइड में, तो पीएच क्या आ जाएगा भाई, pH will be equal to, तो सेकंड बात, तो pH is equal to minus log to the base 10 concentration of what बेटा, H plus ion. तो concentration of H plus ion तो दे के रखा है, is equal to minus log to the base 10, 1 को नहीं लिखा तो चलेगा, 10 की पावर क्या बेटा माइनस थ्री, तो 10 की पावर माइनस थ्री आगे आ जाएगा भाई, ठीक है ना, 10 की पावर माइनस थ्री आगे आ जाएगा, 10 की power minus three, minus three minus three क्या बन जाएगा प्लस थ्री, थ्री, अ, और लॉग टेन कितना बेटा 1, तो 3 का 3 ही रहेगा। तो दिस इज योर पीएच, तो पीएच का वैल्यू लिख दीजिए 3, तो पीओएच क्या आ जाएगा बेटा 11 आ जाएगा। कितनी अमेजिंग बात है। तो दोनों तीनों वो चीजें आप साइमल्टेनियसली, अगर आपको पीओएच निकालना रहता तो पीओएच आप कैसे निकाल देते, इसी फॉर्मूला में pOH is equal to minus log to the base 10 concentration of what बेटा OH माइनस, बट हमको यहाँ पे H plus ion, hydrogen ion का कॉन्सेंट्रेशन दिया था, इसलिए हम लोग पीएच निकाले और ये फॉर्मूला में pH plus pOH is equal to 14 में सब्स्टिट्यूट करके जवाब निकाल लिए, जो कि आपका सही जवाब है बेटा 11। तो डायरेक्टली पीओएच नहीं निकाल सकते, बट डायरेक्टली पीओएच निकालना है तो instead of H hydrogen ion, uh, uh, OH minus ion का कॉन्सेंट्रेशन दिया होना चाहिए, ठीक है। बढ़ते हैं, write the relation between molar solubility and solubility product. Molar solubility and solubility product के बीच का यहाँ पे आपको डायरेक्टली अगर आप फॉर्मूला बेस भी इन क्वेश्चंस को करते हो तो भी बढ़िया से आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है ना। तो molar solubility and solubility product किसके लिए निकालना है, लेकिन हाँ कैल्शियम फ्लोराइड के लिए, ठीक है। तो क्वेश्चन बहुत आसान है, हम लोग इस टाइप का क्वेश्चन ऑलरेडी सॉल्व कर चुके, ये सेम सवाल क्या बेटा, ये सेम सवाल, ठीक है ना, बस यही आपको सॉल्व करना है, बट यहाँ पे कैल्शियम फ्लोराइड के लिए सॉल्व करना। तो लेट्स स्टार्ट। सी एफ टू को सबसे पहले कर देंगे आयनाइज, कैसे बेटा, calcium plus two plus twice F minus. अभी मैं पूरा इक्वेशन लिखूंगा ना, डायरेक्टली सॉल्व करूंगा। तो K S P will be equal to what बेटा, K S P will be solubility product और इनका सोल्युबिलिटी, कैल्शियम का सोल्युबिलिटी तो 1 इंटू सोल्युबिलिटी, यहाँ पे स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट 1 है इसलिए पावर कितना बेटा 1 इंटू यहाँ पे कितने फ्लोराइड बेटा ट्वाइस, और फ्लोराइड का सोल्युबिलिटी के बदले सोल्युबिलिटी लिखते की पावर 2, तो सॉल्व कर लेंगे 1 का, अ, 1 की पावर 1 तो इंटू एस की पावर, तो कोई लिखने की जरूरत नहीं, तो सिर्फ एस लिख देंगे, इंटू व्हाट बेटा 2, 2 की power 2 4 into what बेटा एस स्क्वायर, तो एस की पावर 1 एस की पावर 2 कितना बन जाएगा एस की पावर 3, तो फोर एस की पावर थ्री, ये बन जाएगा बेटा relationship between molar solubility and solubility product. Hopefully आप लोगों को बढ़िया से क्लियर रहेगा ये कंसेप्ट, ठीक है। बड़ा तो इस टाइप के ऑलरेडी हम लोग सवाल कर लिए, तो आप देखना बच्चा, ठीक है ना, किस तरीके से सवाल पूछ लिया है, ठीक है। Okay okay, give an one example of salt derived from weak acid and weak base. तो वीक एसिड एक ही एग्जांपल लिखा है, चलो वीक एसिड हम लोग एच सी एन लिख देते हैं, H C N, H C L नहीं, C H three C O H लिख देते हैं, तो जो भी आपको ठीक लगे, दो एसिड लिख दे, बेस दोनों के साथ सिंपल अमोनिया लिख दो, तो आपको क्या मिल जाएगा, दो एग्जाम्पल बन गए बेटा आपके। कौन सा सॉल्ट बनेगा, एन एच फोर सी एन, यहाँ पे N H four plus C H three C O minus. लिखते टाइम आप इसको कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हो, C H three C O N H four ऐसे भी लिख सकते हो, it's up to you. Write the formula to calculate pH of a buffer solution. Henderson Hasselbalch equation है बेटा, तो हेंडरसन हैसलबाच इक्वेशन क्या लिख देंगे, पीएच के लिए हम लोग लिख देंगे, तो pH is equal to what बेटा, एसिड के लिए pK plus log to the base 10 concentration of salt by concentration of what बेटा, एसिड। तो कुछ इस तरीके से लिख देते बेटा पीएच निकालने के लिए, हेंडरसन हैसलबाच इक्वेशन हमारा बन जाता है। Label the one conjugate acid base pair in the following. Conjugate acid base pair हमको पूछा गया, तो कॉन्जुगेट एसिड कौन सा रहेगा, कॉन्जुगेट बेस कौन सा रहेगा। देखो ये वाटर है, वाटर ने H प्लस लूज कर रहा है, सी ओ थ्री टू माइनस रहना चाहिए यहाँ पे, टू माइनस, यहाँ पे वन माइनस है, तो ये H प्लस ले रहा है, तो H प्लस जो लेगा उसको क्या बोलेंगे बेटा, बेस, और H प्लस लेने के बाद जो मिलेगा बेटा उसको क्या बोलेंगे, कॉन्जुगेट एसिड। भाई ये क्या है, वाटर, वाटर से ओ एच माइनस, माने एक H प्लस दे रहा है, H प्लस देने वाले को क्या बोलेंगे, एसिड, और एसिड से जो भी मिलेगा उसको क्या बोल देंगे बेटा, कॉन्जुगेट बेस। तो क्या पूछा बेटा, कॉन्जुगेट एसिड बेस पेयर क्या रह जाएगा, तो कॉन्जुगेट एसिड क्या है बेटा आपका, एच सी ओ थ्री, और बेस क्या है बेटा आपका, C O three two minus. Hopefully चीजें बढ़िया से क्लियर है और आप लोगों ने बढ़िया से इस क्वेश्चन को समझ लिया होगा, ठीक है। तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है एन इंटेंसिव प्रॉपर्टी। भाई इंटेंसिव प्रॉपर्टी का मतलब तो आप लोगों को पता रहेगा ही, which is independent on amount of substance, ठीक है ना। तो इनमें से अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के ऊपर कौन सा डिपेंडेंट नहीं, तो वो है टेम्परेचर, ठीक है ना। आप चाहे एक एम एल पानी का टेम्परेचर मेजर करो, सौ एम एल पानी का टेम्परेचर मेजर करो, भाई उबलता हुआ पानी है, सौ डिग्री टेम्परेचर आएगा, बात समझ में आ रही। रूम टेम्परेचर पे एक एम एल पानी का टेम्परेचर मेजर करो, सौ एम एल पानी का टेम्परेचर तो सेम ही आना है। तो independent on amount of substance, ये क्या रहता है बेटा, independent on अमाउंट ऑफ सब्सटेंस। सही है बेटा, होपफुली चीजें क्लियर है। तो ये आपका बन जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर डी। वैसे मास, मास जो बेटा इट इज डिपेंडेंट, आप एक ग्राम और दस ग्राम ऑब्वियसली मास पे डिपेंडेंट, माने अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के ऊपर मास डिपेंडेंट है, आ, तो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के ऊपर ये तीनों दिस आर डिपेंडेंट, ये तीनों क्या है बेटा डिपेंडेंट है ऑन अमाउंट। बट ये जो आपका प्रॉपर्टी है it is independent on amount. ठीक है, बढ़ते अगले सवाल की तरफ। The value of one decimetre cube bar is equal to, भाई ये सीधा यूनिट कन्वर्जन है, इट विल बी व्हाट बेटा टेन की पावर टू जूल। बात समझ में आ रही है बेटा, सिंपल सिंपल यूनिट कन्वर्जन से बस उनको देखना है। For isothermal process, isothermal process जहां पे कैरिड आउट एट व्हाट बेटा, process carried out at a constant temperature, constant temperature पे अगर है हमारा इंटरनल एनर्जी का फॉर्मूला क्या रहता है, delta U is equal to what बेटा Q plus W. By delta U is equal to, delta U is equal to zero in case of what बेटा आइसोथर्मल प्रोसेस। तो अगर डेल्टा यू का वैल्यू जीरो है तो बस यही वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो, zero is equal to what बेटा क्यू प्लस डब्ल्यू। तो इसीलिए क्यू या जैसा ऑप्शन दिया है W is equal to what बेटा माइनस क्यू, कुछ इसी तरीके से हम लोग इसको लिख देंगे, जो कि आपका बन जाएगा बेटा option number A correct answer. Clear है बेटा, सिंपल सिंपल बातें हैं, थर्मोडायनेमिक्स के क्वेश्चन है। आइसोकोरिक, आइसो माने सेम, कोरिक माने व्हाट बेटा कांस्टेंट वॉल्यूम पे ये प्रोसेस होता है। The process which is carried out at a constant volume उसको आइसोकोरिक प्रोसेस बोल देंगे। तो डेल्टा वी क्या बन जाएगा बेटा जीरो, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी बन जाएगा। The change in internal energy in an reaction when, when two kilo joule of heat is released, okay, heat release हुआ कितना बेटा, तो हीट रिलीज माने क्या लिख दे बेटा माइनस क्यू, ये कितना है बेटा माइनस क्यू कितना है बेटा टू किलो जूल, ठीक है, तो लिख देते हैं हीट रिलीज माने इसलिए रिलीज हुआ इसलिए minus Q, and, uh, and work done तो प्लस डब्ल्यू, वर्क डन क्या है बेटा पॉजिटिव है, तो वर्क डन कितना है सिक्स किलो जूल। तो हमारा फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स क्या बोलता है delta U is equal to what बेटा क्यू प्लस डब्ल्यू, तो माइनस क्यू है इसलिए क्या बन जाएगा बेटा माइनस टू प्लस ये क्या है बेटा प्लस सिक्स, तो सॉल्व कर देंगे बेटा, ये निकल के आएगा आपका प्लस फोर, जो कि आपका सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन नंबर वन। बातें समझ में आ रही होगी और आप लोग मेरे से कनेक्ट भी कर पा रहे होगे, ठीक है।
Write the expression to calculate maximum work done when 1 mole, n का वैल्यू दे दिया बेटा n is equal to 1, ठीक है, of an ideal gas expands isothermally, isothermally important and reversibly, माने W max का यहाँ पे फॉर्मूला लग जाएगा। Work done maximum is equal to what बेटा, minus two point three nought three N, N का वैल्यू 1 है तो इंटू 1 लिख दो, इंटू 1 इंटू व्हाट बेटा, R T into log to the base 10 V two by V one, ये बन जाएगा बेटा आपका फॉर्मूला। सिंपल प्रेशर अगर रहता तो P one by P two कुछ इस तरीके से हम लोग लिख देते हैं, and that is how we deal with what बेटा दिस डब्ल्यू मैक्स, ठीक है। बढ़ा जाएगा। Write the expression of first law of thermodynamics, first law of thermodynamics for isothermal process. भाई first law of thermodynamics isothermal process पूछ लिया तो आइसोथर्मल प्रोसेस माने व्हाट बेटा, आइसोथर्मल माने कहाँ पे गया मेरा आइसोथर्मल, इसको बोलता जाता है बेटा delta T is equal to 0, process carried out at a constant temperature, इसी वजह से डेल्टा यू भी क्या बन जाता है बेटा 0। तो internal energy is equal to Q plus W, ये हम लोग 100 बार तो सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है ना। तो क्यू, अच्छा डेल्टा यू क्या है बेटा 0, क्यू प्लस डब्ल्यू, तो ये क्या बन जाएगा बेटा, आप डब्ल्यू को इस साइड में लेके आओ, W is equal to minus Q या Q is equal to minus W, जो हम लोग ऑलरेडी इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में सॉल्व कर चुके हैं। W is equal to minus Q. Hopefully question बढ़िया से क्लियर रहेगा। बढ़ा जाए अगले सवाल की तरफ। क्या what is the sign convention when work is done on the system, by the system, by the surrounding. चलो सारी ही बातें एक ही केस में लिख देते हैं। Work done on the system, work done by the system, ठीक है ना। Heat added to the system towards the surrounding, तो कुछ इस तरीके से लिख देंगे, बात को समझो। यहाँ पे इन दोनों को मैं अगर सिर्फ क्यू की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, और हमको डब्ल्यू की बात करनी है बेटा यहाँ पे, तो साइन कन्वेंशन, हीट अगर ऐड करते हैं तो इसका साइन आ जाएगा बेटा पॉजिटिव, हीट रिलीज हो रहा है तो इसका साइन आ जाएगा नेगेटिव, माने इंटरनल एनर्जी से हीट निकाल रहे तो इंटरनल एनर्जी घटेगा इसलिए नेगेटिव, हीट अगर ऐड कर रहे हो तो इंटरनल एनर्जी बढ़ेगा इसलिए positive. Work done on the system अगर होगा तो ये हो जाएगा पॉजिटिव। आप वर्क डन माने एक, एक टाइप से एनर्जी ऐड कर रहे हो, यहाँ पे वर्क डन ये बन जाएगा बेटा आपका नेगेटिव। तो ये सारे साइन कन्वेंशन मैंने हीट के भी बता दिए, तो आप आराम से कोई भी सवाल अगर आए तो आप उसको सॉल्व कर सकते हो। Kohlrausch law is applicable for, ये इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के क्वेश्चन यहाँ से आगे शुरू हो रहे हैं, सही है।
तो क्वेश्चन क्या है? Kohlrausch law is applicable for the solution. Kohlrausch law कौन से केस में एप्लीकेबल होता है भाई? It applicable only for dilute solution, ठीक है ना भाई, जहां पे हम लोग, अ, अ, जो कंडक्टिविटी निकालते हैं एट इन्फिनाइट डाइल्यूशन, ठीक है ना, माने लाइक थोड़ा ओसवाल्ड लॉ यहाँ पे थोड़ा सा याद करने की कोशिश करो। ओसवाल्ड लॉ क्या बोलता है, वीक इलेक्ट्रोलाइट जो होता है एट इन्फिनाइट डाइल्यूशन 100% आयनाइज हो जाते हैं। सो उस केस में हम लोग कोलरॉश लॉ एप्लीकेबल करते हैं, तो सही जवाब बन जाएगा एट इन्फिनाइट डाइल्यूशन, जो कि प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, बट हम लोग एक्सट्रीमली डाइल्यूट सॉल्यूशन को इन्फिनाइट डाइल्यूशन अज्यूम करके यहाँ पे एक्सपेरिमेंट को करते हैं, ठीक। अगला, during the electrolysis of molten NaCl, okay, molten माने बिल्कुल भी पानी नहीं है, सोडियम क्लोराइड को हीट कर दिया भाई, हीट करके सीधा सॉलिड से बना दिया लिक्विड, और लिक्विड को हम लोग कर रहे बेटा इलेक्ट्रोलाइज, ठीक है ना। तो कौन सा स्टेटमेंट जो करेक्ट रहेगा? तो NaCl का जब मैं भाई सिंपली लिख देते ना, तो NaCl, Na plus Cl minus, तो एनोड पे हो जाता है ऑक्सीडेशन, तो बारी बारी से लिख लेते यहाँ पे एट एनोड, तो रिएक्शन बैलेंस करके लिख लेते हैं ट्वाइस सी एल माइनस, तो यहाँ पे सी एल टू गैस जो है निकल जाता है, पेल ग्रीन गैस, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, प्लस दो इलेक्ट्रॉन निकल जाते हैं, ठीक है। एट कैथोड क्या हो जाता है, एट कैथोड क्या हो जाता है, twice sodium plus plus two electron, तो यहाँ पे ट्वाइस सोडियम सॉलिड मिल जाता है आपको एट कैथोड। तो molten silvery white is deposited at cathode, बिल्कुल सही, ये कैथोड पे सिल्वरी कलर का डिपॉजिट हो जाता है, बिल्कुल सही है। Decomposition of NaCl2 into sodium metal and chlorine gas, बिल्कुल सही, एक तो क्लोरीन गैस मिल रहा है, दूसरा तो सोडियम मेटल मिल रहा है, तो ऑल ऑफ द अबव सभी ऑप्शन इसके करेक्ट बन जाते हैं, तो all of the above will be the most correct answer, सही है। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। SI unit of conductivity, directly unit पूछ लिया है, पर ओम पर मीटर, ठीक है ना, तो कुछ इस तरीके से लिख देंगे भाई यूनिट। बढ़ते आगे, सीधा सीधा straight forward. In case of weak electrolyte the graph of molar conductivity, uh, versus under root the concentration graph अगर आप बढ़िया से ध्यान में है तो स्ट्रांग इलेक्ट्रोलाइट के लिए आपको लीनियर मिलता है, वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए नॉन, वैसे वीक इलेक्ट्रोलाइट क्लियरली मेंशन करा है, तो this is for strong electrolyte, this is for strong. Weak के लिए क्या बन जाता है बेटा, नॉन लीनियर, तो सही जवाब बन जाएगा नॉन लीनियर, ठीक है। तो लीनियर अगर पूछा जाता तो दिस इज फॉर, ये भी साइमल्टेनियसली लगे हाथों समझ ही लीजिए, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए ये क्या बन जाता है बेटा, लीनियर बन जाता है। बढ़ते आगे, in a construction of standard hydrogen, standard hydrogen electrode platinum act as, भाई प्लैटिनम भी यहाँ पे जोड़ देते हैं, एंड प्लैटिनम बिहेव्स एज व्हाट बेटा, इनर्ट इलेक्ट्रोड जैसा काम करता है। कैसे काम करता है बेटा ये, इनर्ट, इनर्ट इलेक्ट्रोड। अगर इनर इलेक्ट्रोड है तो सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सही है। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। For hydrogen gas electrode, E hydrogen is calculated through the Nernst equation where E standard of hydrogen is taken as zero. कितना बेटा? जीरो। तो सही जवाब बन जाए भाई। ई स्टैंडर्ड ऑफ हाइड्रोजन को स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड का काम ही है जिसका पोटेंशियल हम लोग जीरो कंसीडर करके दूसरे, अ, सेल का, दूसरे इलेक्ट्रोड का, सेल का नहीं, दूसरे इलेक्ट्रोड का पोटेंशियल निकालते हैं। ठीक है, बढ़ते आगे। The molar conductivity and conductivity, okay, तो मोलार कंडक्टिविटी एंड कंडक्टिविटी कप्पा ये हमको दे के रखा है। कितना है बेटा मोलार कंडक्टिविटी? 121 पॉइंट कितना है बेटा? 4 पर ओम सेंटीमीटर स्क्वायर पर मोल। ठीक है, और दूसरा क्या दे के रखा है बेटा? कंडक्टिविटी। कंडक्टिविटी कितना है? 2.428 पर ओम सेंटीमीटर पर सेंटीमीटर और क्या बेटा पर सेंटीमीटर एट ट्वेंटी, what बेटा एट, एट अ 25 डिग्री सेल्सियस। एक्चुअली दोनों का यूनिट सेम ही होना चाहिए, यूनिट में कुछ ना कुछ तो गड़बड़ी है, कोई टेंशन नहीं, बात को अपन सॉल्व कर लेते हैं। वैसे फॉर्मूला क्या लग जाए, हमको क्या कैलकुलेट करने के लिए बोला है बेटा? कॉन्सेंट्रेशन क्या रहेगा, ठीक है ना, कॉन्सेंट्रेशन क्या रहेगा। चलो कॉन्सेंट्रेशन ढूंढ लेते हैं। कॉन्सेंट्रेशन ढूंढने के लिए सबसे पहले मोलार कंडक्टिविटी का फॉर्मूला यहाँ पे लागू हो जाएगा। Molar conductivity is equal to what बेटा? 1000 इंटू कप्पा बाय मोलैरिटी। तो मोलैरिटी ढूंढने के लिए क्या कर लेंगे बेटा? 1000 इंटू कप्पा बाय, what बेटा मोलार कंडक्टिविटी। तो यहाँ पे फॉर्मूला में वैल्यूज पुट कर देते हैं। क्या वैल्यूज है बेटा? Which is equal to 1000 into conductivity कितना है बेटा? 2.428, 2 पॉइंट, अच्छा इंटू 10 की पावर माइनस थ्री है, जी जी इंटू 10 की पावर माइनस थ्री है, 2.428 इंटू 10 की power minus three divided by, divided by क्या बन जाएगा बेटा? मोलर कंडक्टिविटी कितना है? One, one twenty one, one, one twenty one को मैं कुछ वन पॉइंट टू वन, क्योंकि मेरे को ये, अ, कुछ इस तरीके से आसान लग रहा है, ठीक ना। ट्वेल्व टू ज़ार what बेटा फोर्टीन, तो कुछ उस टर्मिनोलॉजी में, तो one point two one four into इस ये दो डिजिट इस साइड में शिफ्ट कर दिए, इसको छोटा कर दिया, तो इसको क्या कर देंगे बेटा, इसको कर देते बेटा बड़ा, इसको छोटा कर दिया तो इसको क्या कर देते बेटा बड़ा कर देते, 10 की पावर 2 कर देते, ठीक है। चलो तो इसको कर देते सॉल्व।
टेन की पावर थ्री, टेन की पावर माइनस थ्री हो जाएगा कैंसिल आउट। तो 1.21 एज 1.21, इसको आप 12 कंसिडर करके चलो, ट्वेल्व टू ज़ार ट्वेंटी फोर, तो 2 बन जाएगा। तो क्या बन जाएगा, 2 इंटू ये 10 की पावर 2 ऊपर जाते टाइम 10 की पावर माइनस टू बन जाएगा। क्या मैं इसको 0.02 ऐसा लिख सकता हूँ? तो, अ, सही जवाब क्या बन जाएगा भाई, मिल तो गया ऑप्शन नंबर बी। बात समझे, इतना आसान था सवाल करना, ठीक है। बढ़ते आगे, the SI unit of resistivity. भाई रेजिस्टिविटी के लिए हमको एसआई यूनिट हमको पूछ लिया गया, बहुत ही आसान सा सवाल है। हम लोग कंडक्टिविटी का यूनिट ऑलरेडी देख चुके हैं, राइट? कंडक्टिविटी का यूनिट ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं, तो कंडक्टिविटी के यूनिट से ही हम लोग रेजिस्टिविटी का यूनिट भी बना सकते हैं। Otherwise what else you can directly write what बेटा, रेजिस्टिविटी का यूनिट, ठीक है। बात क्लियर है बेटा? तो जैसे पर ओहम पर मीटर था ना, तो यहाँ पे ओहम मीटर बन जाएगा, ओहम मीटर। वहां पे कंडक्टिविटी के केस में पर ओहम पर मीटर दे दिया है, तो आप लोग क्या कर लोगे, देखो पर ओहम पर मीटर दे दिया तो ओहम मीटर एग्जैक्टली रेसिप्रोकल इसका होता है, तो आप कुछ इस तरीके से लिख लोगे, ठीक है। अगला क्या है भाई, चीची कहाँ पे गया, अरे हाँ, what is the cell voltage. Cell voltage क्या होता है बेटा, इसका पोटेंशियल डिफरेंस बोलते हैं बेटा, पूरी चीजें लिखेंगे नहीं, पोटेंशियल डिफरेंस बोलते हैं बिटवीन what बेटा, कैथोड एंड एनोड, उसी को सेल वोल्टेज बोल देंगे हम लोग, ठीक है। Write a mathematical expression for standard cell potential. Standard cell potential के लिए हम लोग क्या लिखते हैं बेटा, ई स्टैंडर्ड ऑफ व्हाट बेटा, cell is equal to what बेटा, E standard of cathode minus E standard of anode. जब भी स्टैंडर्ड की बात करें, whenever we write the standard, E standard का मतलब हमेशा यहाँ पे रिडक्शन पोटेंशियल ही होता है। तो बात को समझो, अगर मैं यहाँ पे ये E standard of cathode, this one will be what बेटा, reduction, this one will also be reduction only. तो होपफुली चीजें क्लियर रहेगी। Given the chemical composition, what give the chemical composition present in the salt bridge. Salt bridge बनता किससे? तो सॉल्ट ब्रिज का सब्सिडरी कंपोनेंट होता है बेटा अराउंड 5%, नियरली 5% व्हाट बेटा, अगार पाउडर यहाँ पे इस्तेमाल कर लेते हैं बेटा, ठीक है ना। जो बायोलॉजी के बच्चों को अच्छे से पता रहेगा ये अगार पाउडर क्या रहता है। This is used as a media for the micro organism, ठीक है ना, उनको खाने की चीज है ये अगार अगार, ठीक है ना। तो, अ, दूसरा रहता है बेटा plus either ammonium N H four N O three इस्तेमाल कर लेते हैं और N H four C L इस्तेमाल कर लेते हैं और N A K N O three, A G N O three, sorry K N O three, N A N O three, कुछ इस तरीके से एटसेट्रा लिख देते ना भाई। तो बेसिकली आयंस इस्तेमाल करते हैं, आयनिक कंपाउंड इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना, सुटेबल, जिनका मोबिलिटी वगैरह बहुत सारे फैक्टर होते हैं, which we are not very much interested to solve here. Write the potential produce through what बेटा, NiCad storage, nickel cadmium storage cell. Simple सा, इसको हमको ध्यान में रखना ही पड़ेगा, फैक्चुअल क्वेश्चन है। 1.4 वोल्ट ये रह जाता है, जिसको सिंगल 1 मार्क क्वेश्चन के लिए आप लोगों को इस तरीके से चीजों को ध्यान में रखना पड़ेगा। उसके बाद आ जाएगा बेटा बढ़िया से फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। क्या बेटा, first order reaction is 50% complete in what बेटा, 69.3 minutes. Time required for 90% completion, 90% completion for the same reaction. भाई देखो टी हाफ हमको दे दिया, ठीक है ना, T half is equal to what बेटा, 0.693 बाई के, ठीक है ना। तो टाइम हमको दे दिया तो के निकाल लेंगे, रेट कांस्टेंट, रेट कांस्टेंट तो बदलेगा नहीं, तो ये कितना है बेटा 0.693 बाय टी हाफ कितना दे दिया बेटा 69.3। देख लो भाई, सॉल्व कर दो क्वेश्चन को, के लिख दिया तो हमारा फर्स्ट ऑर्डर का, अ, 90% कंज्यूम हो चुका है। तो फर्स्ट ऑर्डर के लिए यहाँ से इक्वेशन को लिखना कर देंगे बेटा अपन स्टार्ट, ठीक है। तो आ, क्या पूछा बेटा, टाइम, टाइम रिक्वायर्ड, तो t is equal to what बेटा 2.303 by K log to the base 10 A naught by what बेटा ए टी। अभी A naught initial concentration 100 and final concentration बेटा टाइम 90% कंप्लीट हो चुका है तो बचा कितना 10%, तो लिख देंगे, वैल्यूज पुट कर देंगे 2.303 बाई के। यहाँ पे इसको कुछ इस तरीके से मैं, अ, सॉल्व कर देता हूँ। देखो ऊपर क्या कर देता बेटा मैं, इस, इसको कुछ ऐसे लिख देते हैं 69.3 बाय 69.3, ऊपर ये दो डिजिट इसको बड़ा कर दिया तो इसको 10 की पावर क्या कर देंगे बेटा, इसको माइनस टू कर देंगे। बस ये सेम वैल्यूज यहाँ पे पुट कर देंगे और यहाँ पे सॉल्व कर देंगे, क्या बेटा 10 की power minus two log to the base 10, A naught कितना है बेटा 100 बाई यहाँ पे 10, कितना बच जाएगा लॉग 10 कितना आ जाता है बेटा 1। तो ये बस इसी को सॉल्व कर लो, आपका जवाब मिल जाएगा। ये 10 की पावर माइनस टू ऊपर जाते टाइम क्या बन जाएगा बेटा 2.303 इंटू टेन की पावर what बेटा 2, तो कितना बन जाएगा 230.3 मिनट। तो सही जवाब बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए। होपफुली क्वेश्चन एकदम बढ़िया से क्रिस्टल क्लियर है, सही है बेटा। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। Time required for 100% completion of zero order reaction, zero order reaction 100% complete हो जाए तो कोई भी टाइम का क्वेश्चन हो, रेट कांस्टेंट का क्वेश्चन हो, तो आई वुड सजेस्ट कि जो आप इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन है भाई उन्हीं को इस्तेमाल करो। भाई इंपॉर्टेंटली दो ही तो है, जीरो ऑर्डर फर्स्ट ऑर्डर, ठीक है ना, तो मोस्ट इंपॉर्टेंटली दो ही तो इक्वेशन है। तो आपका क्या बन जाता है बेटा, A T is equal to what बेटा, A naught minus K T. तो कुछ इस तरीके से आप इक्वेशन को लिख लेते हो। अभी ए टी का वैल्यू जो है बेटा 100% कंप्लीट हो चुका, माने concentration of A at time t is equal to what बेटा जीरो। ए टी का वैल्यू कितना हो जाएगा बेटा zero, so zero will be equal to what बेटा A naught minus K T. तो हम इसी इक्वेशन को रीअरेंज कर लेंगे, क्या बन जाएगा बेटा K T is equal to what बेटा ए नॉट. टी के टर्म में लिखा है टाइम रिक्वायर्ड, तो T will be equal to what बेटा A naught by K. A naught को यहाँ पे ए लिख दिया है, ठीक है ना, इन टर्म्स ऑफ ए, तो ए बाय के बन जाएगा। A naught, A, A is what बेटा इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन जो है वो ए के टर्म में लिख दिया है, दैट इज ऑल, बाकी और कोई भी मतलब नहीं है। आई होप, uh, चीजें माने टर्मिनोलॉजी आप, मैंने ए नॉट लिखता हूँ यहाँ पे स्मॉल ए के टर्म में मेंशन करा है भाई, दैट्स ऑल। होपफुली चीजें क्लियर है। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। रेट कांस्टेंट, रेट कांस्टेंट क्या पूछा गया बेटा of a reaction. Rate constant K का वैल्यू दे दिया बेटा, के इज व्हाट बेटा 3.6 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री पर सेकंड। तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, अरे भाई इसको लिखने की भी जरूरत नहीं, इस यूनिट से हमको पता चल जाता है it is a first order. क्या है बेटा, it is a first order reaction. कैसे? आप दोनों इंटीग्रेटेड इक्वेशन लिखो, सिंपल इक्वेशन लिख दो, ठीक है ना। Rate is equal to what बेटा के इंटू कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए की पावर, अगर फर्स्ट ऑर्डर है तो 1 लिख देंगे, बोलो हाँ या ना। और रेट का यूनिट क्या लिखते हैं अपन, मोल पर लीटर पर सेकंड, ठीक है। इसको सॉल्व कर देंगे बेटा, हम, अ, इक्वेशन को लिख देंगे के इंटू कॉन्सेंट्रेशन का unit mole per litre, mole per litre को इस साइड में लेके आओ, के के लिए सॉल्व कर दो, तो mole per litre per second upon mole per litre, तो mole per litre mole पर लीटर कैंसिल आउट हो जाएगा, पर सेकंड बच जाएगा। तो ये फर्स्ट ऑर्डर का इक्वेशन है, दिस इज फर्स्ट ऑर्डर, ठीक है ना। अगर आपको ये नहीं चाहिए तो आप इंटीग्रेटेड इक्वेशन में फिल आउट करके देख लीजिए। मैं दोनों तीनों अप्रोच आप लोगों को बता दे रहा हूँ। इंटीग्रेटेड इक्वेशन में भी आप इस वैल्यू को पुट करके देख सकते थे। आपका इंटीग्रेटेड इक्वेशन क्या था बेटा, टाइम निकालना है ना, तो यूनिट निकालना है, टी इज इक्वल टू what बेटा 2.303। अच्छा के निकालना है हमको, रेट कांस्टेंट का यूनिट, क्योंकि, अ, रेट कांस्टेंट का यूनिट देना तो के लिख देंगे यहाँ पे, K is equal to 2.303 by T log to the base 10 A naught by A T. चीजें क्लियर है, दोनों का कॉन-, दोनों कॉन्सेंट्रेशन ही है भाई, तो कॉन्सेंट्रेशन से कॉन्सेंट्रेशन कट जाएगा, मोल पर लीटर मोल पर लीटर से कट जाएगा, log 10 constant constant by time, तो K is equal to 1 by time, और टाइम का यूनिट क्या है बेटा, सेकंड। तो वन बाय तो वन इंटू पर टाइम, या यूनिट जो है वो क्या बन जाएगा बेटा, पर टाइम बोल दो, टाइम का यूनिट ही क्या बन जाएगा बेटा, पर सेकंड। तो इसीलिए the unit will be what बेटा, तो इसीलिए आपका ये गिवन क्वेश्चन से क्या बन जाएगा, फर्स्ट ऑर्डर आप डिसाइड कर पाओगे। अगला देखते हैं बेटा, the rate law relates to the what बेटा, rate of chemical reaction in terms of. भाई कोई भी रेट लॉ देख लो, rate is equal to K into concentration की पावर एक्स, तो ये डिसाइड करता है मोल पर लीटर ऑफ जो रिएक्शन है, दैट डिसाइड्स एक्चुअली एवरीथिंग, ठीक है ना। तो ये रेट लॉ को रिलेट करता है, ठीक है। First order of reaction, for the first order of reaction rate constant, rate constant for the decomposition of N two O five six into ten की power minus ten per second, half life period for the decomposition in what बेटा, सेकंड्स, सेकंड्स में टाइम, वहां पे भी यूनिट सेकंड में, तो कोई टेंशन नहीं। टी हाफ का सीधा सीधा यूनिट लिखना है, या टी हाफ का सीधा सीधा formula, T half is equal to, क्योंकि हाफ लाइफ टाइम पूछा है ना फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए, हाफ लाइफ पीरियड कितना है, तो सीधा फॉर्मूला क्या बेटा, point six nine three by what बेटा, के, के तो ऑलरेडी मेंशन है रेट कांस्टेंट, लिख देंगे point six nine three divided by six into ten की पावर कितना बेटा, माइनस फोर। ये ऊपर जाते टाइम क्या बन जाएगा बेटा, प्लस फोर, ठीक है। वो प्लस फोर अगर बन जाएगा तो point six nine three into ten की पावर फोर बाय सिक्स। देखो थोड़ा ज्यादा स्टेप्स इसीलिए ऐड कर रहा हूं ताकि चीजें आसान हो जाए। टेन की पावर फोर है तो क्या मैं इसको सिक्स नाइन थ्री जीरो लिख सकता हूँ, वन टू, मैं यहाँ पे पॉइंट था वन टू थ्री फोर पॉइंट आगे दे दिया, डिवाइडेड बाय सिक्स, सॉल्व कर दीजिए, सिक्स वन जार सिक्स, देन नाइन, सिक्स वन जार बच गए तीन, तीन तो सावन छः तीस, तो बच गए फिर से कितने बेटा तीन, फिर से छः तीस, तो one one five five. Option number C will be the correct one. Hopefully चीजें एकदम क्रिस्टल क्लियर है। और यूनिट तो आपका खैर आ, क्या बन जाता, टाइम पर सेकंड बन जाता, ठीक है ना, यूनिट पर सेकंड का यहाँ पे यूनिट तो लिखा नहीं है, बट टाइम का यूनिट तो ऑब्वियसली हाफ लाइफ टाइम का, सॉरी पर सेकंड नहीं सेकंड में बन जाता, क्योंकि नीचे पर सेकंड से ऊपर सेकंड बन जाता। दैट इज ऑल, ठीक। Order of reaction for which unit, unit of rate constant is what but. अब देखो आप सवाल देख रहे हो, यूनिट से आपको पहचानना है कौन सा ऑर्डर ऑफ रिएक्शन है, रेट कांस्टेंट के यूनिट से। तो यहाँ पे यूनिट क्या है बेटा, mole per decimetre cube per second, mole per decimetre cube लिख लो या मोल पर लीटर पर सेकंड लिख दो, कोई टेंशन नहीं, दोनों का मतलब एक ही है, क्योंकि मैं इस यूनिट को प्रेफर करता हूं इसलिए लिख दिया। भाई मेरे को अगर पता नहीं तो मैं क्या करूं भाई, rate is equal to K into concentration of A की पावर में एक्स लिख देता हूं। रेट क्या है बेटा मेरा, रेट, अच्छा मैं के का यूनिट लिख लो, K is equal to what बेटा, Rate upon, rate upon A की पावर व्हाट बेटा, rate upon concentration of A की पावर एक्स। रेट का यूनिट क्या रहता है बेटा, मोल पर लीटर पर सेकंड। और मेरा जो जवाब आ रहा है बेटा, मेरा जो जवाब आ रहा है मोल पर लीटर पर सेकंड, तो एक्स का वैल्यू मस्ट बी व्हाट बेटा, तो यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन जो है बेटा, कॉन्सेंट्रेशन की power x, x must be what बेटा, zero, and this zero is nothing but what बेटा, zero order reaction, zero order. तो आपका सही जवाब क्या बन जाएगा बेटा, ऑप्शन नंबर सी। कितना अमेजिंग क्वेश्चन है, ठीक है ना, थोड़ा सा दिमाग लगा और क्वेश्चन आपका सॉल्व। अगर आप यहाँ पे भी जीरो वैल्यू रख देते हो तो जीरो, तो ये इसका, अ, एनीथिंग पावर टू जीरो वन बन जाएगा, तो क्या बन जाएगा के, तो रेट का जो यूनिट है मोल पर लीटर पर सेकंड, वही रेट कांस्टेंट का unit if x is equal to zero, और एक्स जो होता है that is nothing but your order of reaction, ठीक है। अगर एक्स का वैल्यू जीरो है तो जीरो ऑर्डर, वन है तो वन, टू है तो टू, ठीक। बढ़ते आगे, which of the following is unimolecular? Unimolecular it's a theoretical property. क्या है बेटा, थियोरेटिकल प्रॉपर्टी क्या है बेटा, थियोरेटिकल प्रॉपर्टी। तो यहाँ पे स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट दो है, यहाँ पे एक है, यहाँ पे एक और एक दो बन जाएगा, यहाँ पे एक और एक दो बन जाएगा। So this is the only answer जहाँ पे unimolecular reaction it's a theoretical property, माने कितने number of mole of reactant involve हो रहे हैं, यहाँ पे दो मोल है, यहाँ पे भी दो मोल है, यहाँ पे भी दो मोल है। So this is the only unimolecular reaction. Clear है? Effect of catalyst in a chemical reaction, क्या ये तो बचपन से जानते हैं भाई, ठीक है ना। It decreases the activation energy, activation energy पे डायरेक्टली फर्क रहता है, तो सही जवाब तो यही बन जाएगा। कैटालिस्ट का मेन इंपॉर्टेंट रोल रहता है, it affects the energy, it generally lowers the energy of activation, ताकि रेट हमारा फास्ट हो जाए, ठीक है। बट नेगेटिव कैटालिस्ट के केस में एग्जैक्टली ऑपोजिट होता है, जो हम लोग देखते नहीं है, हम लोगों को सिर्फ ये वाला कैटालिस्ट का रोल पता होना चाहिए। Give one example of pseudo first order reaction, very famous example, ester hydrolysis. क्या है बेटा, ईस्टर हाइड्रोलिसिस। आप रिएक्शन लिखना चाहते हो रिएक्शन लिख दो, एथिल एसिटेट लिख दो, मेथिल एसिटेट लिख दो, ethyl acetate plus water. Water का concentration will not affect if water is taken in excess, इसीलिए इसको सूडो फर्स्ट ऑर्डर, माने सिर्फ और सिर्फ ईस्टर का कॉन्सेंट्रेशन मैटर करेगा, इसलिए इसको सूडो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन बोल देते हैं। आपका product obviously carboxylic acid plus ethanol बन जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले सवालों की तरफ। Write the order of reaction, write the order of reaction, ठीक है ना। ये बहुत फेमस एग्जांपल है, ठीक है ना। डिकम्पोजिशन ऑफ अमोनिया, भाई मैं आपको बता दूं, मैं आपको बता दूं मेरे प्यारे बच्चों, केयरफुली सुनो, रिएक्शन को देख के ऑर्डर हम लोग कभी नहीं बोल सकते। तो आप बोलेंगे सर ये एग्जाम, ये क्वेश्चन पूछने वाले तो पागल लोग रहेंगे, क्योंकि रिएक्शन देख के ऑर्डर पूछ लिया। ये सिर्फ तभी करा जाएगा if the reaction is very famous, जैसे कि ester hydrolysis very famous example, decomposition of ammonia very famous example. बात समझ में आ रही बेटा? तो this comes out to be what बेटा, जीरो ऑर्डर रिएक्शन। क्या बेटा? जीरो ऑर्डर रिएक्शन ये निकल के आता है। अगला क्या है? Identify the molecularity. Molecularity theoretical property है, यहाँ पे इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट 1 है, तो इसीलिए यूनिमोलिकुलर बन जाता है। क्या बन जाता है? यूनिमोलिकुलर। बढ़िया है, बढ़ते आगे। रेट कांस्टेंट पूछ लिया इस रिएक्शन के लिए, ठीक ना। फाइंड, अच्छा रेट कांस्टेंट दिया है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। अरे भाई हम लोग ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं, यूनिट पर सेकंड है तो ये फर्स्ट ऑर्डर डायरेक्टली। ये है बेटा टेक्निक सॉल्व करने का, सीधा यूनिट से ही बोल दिया कि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन रह जाएगा, यूनिट को ढूंढ लो, डन है आपका काम। तो write the mathematical expression for integrated rate law for zero order reaction. हम लोग ऑलरेडी लिख चुके हैं इस इक्वेशन को, बट फिर भी लिख देते हैं। A T is equal to what बेटा, A naught minus K T, या आप इसको ऐसे लिख दो, K T is equal to what बेटा, A naught minus A T. Clear है बच्चा लोग? दोनों में से कोई भी इक्वेशन इस्तेमाल कर दो। इस, इस इक्वेशन के बेसिस पे we have already solve one question, ठीक है। कहाँ पे गया मेरा प्यारा क्वेश्चन, ये वाला ऑलरेडी हम लोग ये क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं, ठीक। अरे आजा भाई, कहाँ पे चला गया, कहाँ पे गया मेरा क्वेश्चन? 82, 85, अरे अच्छी खासी क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हम लोगों ने, 87, ठीक है। तो और दो क्वेश्चन है, और दो क्वेश्चंस करेंगे, then we are done, then we will stop. बाकी के बचे हुए जो क्वेश्चंस है, अ, बाकी इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक के, अगर, अ, मैं कमेंट्स देखता हूँ, if there is very good response तो डेफिनेटली उन क्वेश्चंस को भी एडिशनली, अ, दे देंगे, ठीक है। Name the slowest step that determines, that determines the rate in the complex reaction. भाई रेट, तो स्लोवेस्ट स्टेप को क्या बोलते हैं बेटा? आर डी एस, जिसका मतलब होता है rate, sorry rate determining step जिसको बोल दिया जाता है। क्या बोल दिया जाता है बेटा? रेट डिटरमाइनिंग स्टेप बोल दिया जाता है, ठीक है। बढ़ते आगे, फॉर द रिएक्शन, एक रिएक्शन दे दिया, ओवरऑल ऑर्डर पूछा है भाई, rate Is equal to rate constant into concentration of NO की पावर टू एंड H2 की पावर वन। तो सम ऑफ द पावर्स इसको क्या बोलते हैं बेटा, टू प्लस वन क्या बन जाएगा आपका थर्ड ऑर्डर रिएक्शन। तो यहाँ तक हम लोग फिजिकल केमिस्ट्री के सारे क्वेश्चंस खत्म कर चुके हैं और होपफुली आप लोगों को सेशन में मजा आएगा। तो see you in a next class, तब तक बढ़िया से पढ़ते रहो, keep revising, keep performing, bye bye.